JNB ExamIQ पर आपका स्वागत है। चलिए प्रारंभ करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत है, एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत से बने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन किया गया है? पटना, भागलपुर, नालंदा या फिर जहानाबाद। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा भागलपुर। याद रखेंगे, software technology park, software technology park कितने लागत से बन रही है? एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत से। कहाँ पे? भागलपुर में। अब कुछ भागलपुर से रिलेटेड फैक्ट्स हम लोग याद रखेंगे। जैसे ये जो स्थान है वो है बरारी, जहाँ पे ये टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना की जा रही है। उद्घाटनकर्ता कौन है? तो उद्घाटनकर्ता भारत के उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री हैं ये अश्विनी कुमार चौबे, उनके द्वारा उद्घाटन किया गया है। अब भागलपुर प्रमंडल से अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए तो दो प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला तो सबसे छोटा प्रमंडल कौन सा है? तो वो है भागलपुर। और दूसरा कि उसमें कौन-कौन से जिले हैं, तो भागलपुर और बांका, ये दो जिले हैं। अब एक और प्रश्न पूछा जाता है कि स्ट्रीट हब के रूप में, स्ट्रीट फूड हब के रूप में, यानी स्ट्रीट फूड हब यानी कि जो जैसे गोलगप्पे वगैरह हैं तो वो सब स्ट्रीट फूड में आ जाते हैं, ठीक है, फास्ट फूड आइटम वगैरह। तो पिछले 2023 में, पिछले वर्ष 2023 में भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण ने भागलपुर को स्ट्रीट फूड हब के रूप में चिन्हित किया था। कुछ और फैक्ट्स हैं। बापू परीक्षा परिसर कहाँ स्थित है? कुम्हरार में। किसने उद्घाटन किया था? तो श्री नीतीश कुमार जी ने। बापू टावर कहाँ पे है? गर्दनी बाग में। ये भी नीतीश कुमार जी के द्वारा। स्टेच्यू ऑफ सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय, आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, तो वो याद रखेंगे जगन मोहन रेड्डी के द्वारा। ये है आंध्र प्रदेश में। स्वामी नारायण मंदिर अबू धाबी में है। यूएई की राजधानी क्या है? अबू धाबी, तो वहां पे है, और वो भी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। सुदर्शन केबल ब्रिज, स्वामी नारायण मंदिर के बाद सुदर्शन केबल पुल या ब्रिज द्वारका में स्थित है, याद रखेंगे द्वारका गुजरात में स्थित है, और वो भी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही उद्घाटन किया गया था। डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ है? भागल पटना में, सॉरी डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ है? पटना में, और ये भी नीतीश कुमार जी के द्वारा उद्घाटन किया गया था। सेला सुरंग अरुणाचल प्रदेश में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा उद्घाटन किया गया है। हालांकि मैं इतने फैक्ट्स आपको स्वयं पढ़ के नहीं बताऊंगा, आपको खुद भी पीडीएफ डाउनलोड करना है। याद रखेंगे पीडीएफ का लिंक कहाँ पे है? डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो वहाँ पे टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम के थ्रू आप ये सारा पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और ज़रूर से ज़रूर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, एग्जाम से पहले बार बार वीडियोज़ को देखेंगे, पीडीएफ को पढ़ेंगे, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेके आया हूँ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मगध के किस शासक ने राजगीर में दुर्ग तथा स्तूप का स्थापना किया था? दुर्ग तथा स्तूप बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, शिशुनाग। इसका आंसर हो जाएगा अजातशत्रु। याद रखेंगे कौन थे वो हर्यक वंश के शासक? अजातशत्रु, ठीक है, बिंबिसार के पुत्र थे। और याद रखेंगे टोटल सात राजाओं ने शासन किया था। हर्यक वंश में कुल कितने राजा हुए थे? तो सात राजा। कब से कब तक? 544 ईसा पूर्व से 413 ईसा पूर्व तक। और जो हर्यक वंश की स्थापना हुई थी वो याद रखेंगे प्रद्योत वंश के अंतिम शासक महाराजा वर्तीवर्धन की हत्या करने के बाद की गई थी। बिंबिसार ने ही गिरिब्रज को राज्य की राजधानी बनाकर शासन किया था और बाद में राजगीर में दुर्ग और स्तूप, ये दोनों की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो अजातशत्रु के द्वारा, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। बिहार राज्य में स्थित सासाराम के किले का निर्माण किसने किया था? सासाराम के किले का निर्माण हसन शाह सूरी ने, हुमायूं ने, इस्लाम शाह ने या फिर जहांगीर ने? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे शेरशाह सूरी के पिताजी हैं ये हसन शाह सूरी। इनके द्वारा चार सौ अंठानवे निन्यानवे में, यानी कि पंद्रह सौ ईस्वी के आसपास आप याद रख सकते हैं, पंद्रह सौ चार सौ अंठानवे निन्यानवे में पंद्रह सौ ईस्वी के आसपास हसन शाह सूरी किनके पिता हैं? शेर शाह सूरी के, ठीक है। सूरी वंश आप लोग पढ़े होंगे। भारत पर सिकंदर महान का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? अशोक, कालाशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि याद रखेंगे घनानंद के टाइम पीरियड में, घनानंद के टाइम पीरियड में, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। चलिए अगला, भागलपुर में हालिया आयोजित कवियों के एक सम्मेलन में निम्नलिखित में से किन्हें हिंदी साहित्य शिरोमणि अवार्ड से सम्मानित किया गया है? हिंदी साहित्य शिरोमणि अवार्ड से कुमार विश्वास, राम आसरे गोयल, प्रकाश पांडे, असलम आजाद। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा राम आसरे गोयल। याद रखेंगे कौन है? राम आसरे गोयल। इनके द्वारा ये अवार्ड ग्रहण किया गया है। तो हिंदी साहित्य शिरोमणि अवार्ड याद रखेंगे कौन है? राम आसरे गोयल, ठीक है। और एक्सप्लेनेशन आप स्वयं भी पढ़ेंगे, पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है। चलिए, भारत में सिक्कों और मुद्राओं का प्रचलन कब हुआ था? 700 ईसा पूर्व, 500 ईसा पूर्व, 600 ईसा पूर्व, 300 ईसा पूर्व, ठीक है। तो याद रखेंगे ये प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ प्रश्न है। इसका आंसर हो जाएगा 600 बीसी में, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे 600 बीसी में। चलिए, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि जो महाजनपद काल है वही टाइम पीरियड है 600 ईसा पूर्व, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको चाहूंगा बता देना कि जैसे सबसे पहले आपको याद रखना है लगभग, ठीक है, लगभग 2500 या कहीं कहीं पे साढ़े तेईस सौ भी दिया हो सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो वहां से लेकर के 1700 तक ये जो टाइम पीरियड है ये कौन सा है? सिंधु घाटी सभ्यता का टाइम पीरियड। इसके बाद आता है डार्क एज। डार्क एज का अर्थ हुआ ऐसा टाइम पीरियड जिसके बारे में हमें कुछ कोई हिस्टोरिकल तथ्य हमें ज्ञात नहीं है, ठीक है। तो डार्क एज कब से कब तक है? तो 1700 से लेकर के 1500 तक, ठीक है। ये जो 200 साल का है इसके बारे में पुरातत्वविदों को कुछ खास आइडिया है नहीं, ठीक है। लेकिन फिर 1500 के बाद से लेकर के 1500 से लेकर के याद रखेंगे 1000 तक तो ऋग्वैदिक काल, ठीक है, और 1000 के बाद अगर आप 600 ईसा पूर्व तक आते हैं तो उत्तर वैदिक काल, ठीक है, उत्तर वैदिक काल ये याद रखेंगे। 1500 से 1000 बीसी ऋग्वैदिक और 1000 से 600 ईसा पूर्व तक उत्तर वैदिक, दोनों को संयुक्त रूप से वैदिक काल ही बोला जाएगा। 1500 से 600 ईसा पूर्व तक। अब 600 के बाद महाजनपद काल आता है, ठीक है, गौतम बुद्ध का टाइम पीरियड यही है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे महाजनपद काल, गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी आदि जो भी हैं वो 600 ईसा पूर्व के बाद ही आपको नजर आएंगे, ठीक है। इधर हम लोग बैक में आते हैं तो 600 से 500 आता है, फिर 400 आता है, 300, 200, 100, फिर एक के बाद फिर बढ़ता जाता है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप याद रखेंगे। तो ये जो टाइम पीरियड है ये कौन सा है, तो 600, ठीक है, तो ये याद रखेंगे 600। उसके बाद फिर मौर्य टाइम पीरियड 321-22 के आसपास अगर आप देखते हैं मौर्य टाइम पीरियड स्टार्ट होता है, तो वो भी क्या है, वो भी मौर्य भी क्या है, एक प्रकार से महाजनपद का ही जो सब महाजनपदों को जीतने के बाद संयुक्त रूप से अशोक ने क्या किया था, एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी, तो वो ध्यान में रखेंगे। तो ये महाजनपद टाइम पीरियड आपको याद रहना है, याद रखना है 600 ईसा पूर्व से लेकर के 300 ईसा पूर्व एक अनुमान लगाया गया कि इतना के आसपास होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं आहत सिक्के, ये भी याद रखेंगे आहत सिक्के, क्योंकि आहत यानी क्या होता था कि इस पे क्या कर, किया जाता था, इस पे ठप्पा लगाया जाता था, आहत इसको चोट दिया जाता था, तो इससे याद रखेंगे अनियमित, इसका कोई शेप नहीं होता था, बल्कि एक प्रकार से ठप्पा लगा करके ये सिक्के ढाले जाते थे। इसके बाद गोरखपुर के पास बरहनगर, बरहनगर से क्या मिला है, सबसे पुराना सिक्का, सबसे पुराना सिक्का कहाँ से मिला है, तो गोरखपुर के पास बरहनगर से, ठीक है। और इस सिक्के के एक तरफ हाथी है और एक तरफ बाघ है। चलिए अब अगला आ जाते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार व उड़ीसा में दीवानी का अधिकार किसने प्रदान किए थे? मीर जाफर, मीर कासिम, शुजाउद्दौला, शाह आलम द्वितीय। क्या होगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा शाह आलम द्वितीय। याद रखेंगे इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ याद रखेंगे। चलिए बंगाल की दीवानी प्राप्त हुई थी। दो चीज याद रखना यहाँ पे, प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो प्लासी का युद्ध, उसके बाद बक्सर का युद्ध, ठीक है, ये दोनों याद रखना है। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध और सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध, सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध। और इसके जस्ट बाद सत्रह सौ पैंसठ में क्या हुआ, संधि हुआ, बक्सर का युद्ध के बाद संधि हुआ और अंग्रेजों को इलाहाबाद की संधि के माध्यम से बंगाल की दीवानी दी गई थी। किसके द्वारा? शाह आलम द्वितीय द्वारा। अगला है, निम्नलिखित में से किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था? अजातशत्रु, कालाशोक, कनिष्क, उदयन। आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा उदयन के द्वारा। याद रखेंगे कौन है वो, उदयन, ठीक है, अजातशत्रु के उत्तराधिकारी यानी कि पुत्र हैं, ये ध्यान में रखेंगे। चलिए।
कुंवर सिंह ने अक्टूबर अठारह में निम्न में से किससे मिलने का प्रयास किया था? लक्ष्मीबाई, लियाकत अली, बेगम हजरत महल या तात्या टोपे? किससे मिलने का प्रयास किया था? आंसर हो जाएगा तात्या टोपे से, ठीक है? तो ये याद रखेंगे। अच्छा, एक चीज और भी पूछा जाता है, बाबू वीर कुंवर सिंह का संबंध किस शाखा से था? तो राजपूत की उज्जैन शाखा से, ये याद रखेंगे। कौन सा शाखा? उज्जैन शाखा से, ठीक है। दो तीन डेट आपको मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखने हैं वीर कुंवर सिंह जी के बारे में। इनका जन्म कब हुआ था? तो तेरह नवंबर सत्रह सौ सतहत्तर, ठीक है। चौदह नवंबर को बाल दिवस मनाते हैं, तो तेरह नवंबर याद रख सकते हैं। सत्रह सौ सतहत्तर एक सात सात सात, तो इसे भी आपको याद रखने में आसानी होगी। चलिए अब आ जाते हैं, एक मोस्ट इंपोर्टेंट लड़ाई हुई थी जिसके बाद हाथ कटने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। वो लड़ाई हुई थी तेईस अप्रैल को और तीन दिन के बाद छब्बीस अप्रैल को अठारह सौ अंठावन में इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखेंगे। और ये जो लड़ाई है ये आगे इनके भाई आगे फिर बढ़ाते हैं, ठीक है। चलिए अगला है, पंद्रह मार्च 2024 को नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई बिहार कैबिनेट की बैठक में 108 एजेंडों की को मुहर लगी। बताएं कि बिहार के किस स्टेडियम को बीसीसीआई को दीर्घकालीन समय के लिए लीज पर दिया जाएगा? लीज पर किस स्टेडियम को दिया जाएगा? मैनुल हक, इंदिरा गांधी स्टेडियम, ऊर्जा स्टेडियम, जगजीवन राम स्टेडियम। इसका क्या होगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा मैनुल हक स्टेडियम। याद रखें यहाँ दो मैचें खेली गई है, दो अंतर्राष्ट्रीय मैचें खेली गई है, कहाँ पे? मैनुल हक स्टेडियम में, ठीक है। और कुछ 108 एजेंडे हैं, में से कुछ आपको मोस्ट इंपोर्टेंट याद कौन कौन से रखने हैं। पहला, इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ बनाया जाएगा? तो ये नालंदा जिले के राजगीर नामक शहर में, ये याद रखेंगे। इसके बाद एयरपोर्ट का जीर्णोद्धार किया जाएगा, यानी रिपेयरिंग किया जाएगा। रिपेयर एक तरह से आप समझ सकते हैं, भागलपुर एयरपोर्ट का रिपेयरिंग किया जाएगा, ठीक है। फिर मैनुल हक स्टेडियम को बीसीसीआई को लीज पर दे दिया गया है दीर्घकालीन समय के लिए, लंबे समय के लिए। फिर है राज्य टाउनशिप प्रोग्राम भी स्टार्ट किया गया है, जो जो इंपॉर्टेंट शहर है वहां पे ये राज्य टाउनशिप बनाया जाएगा। उसके बाद है बिहार निर्यात प्रोत्साहन नीति 2024, ये भी याद रखेंगे, निर्यात को प्रोत्साहन बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। तो 2024 का ये याद रखेंगे, कब का हो, अगर आपसे पूछा जाए बिहार निर्यात प्रोत्साहन नीति कब आया, तो 2024 में, ठीक है, ये ऐसे भी याद रख सकते हैं। इसके बाद मैनुल हक स्टेडियम के बारे में आपको बता दिया गया है कि इसके अतिरिक्त एक फैक्ट याद रखेंगे, जिम्बाब्वे और केन्या के मध्य खेला गया था, एक जो इम्पोर्टेंट मैच खेला गया था। इसके अतिरिक्त टोटल दो अंतर्राष्ट्रीय मैच हुई है यहाँ पे। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से बिहार के किस विद्वान को मैथिली कोकिल कहा जाता है? मैथिल कोकिल कहीं पे होगा, कहीं पे मैथिली कोकिल होगा, तो वो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, एक ही आंसर होगा। ऑप्शन है वाचस्पति मिश्र, गोविंद झा, विद्यापति, मंडन मिश्र। क्या आंसर होगा? आंसर विद्यापति, याद रखेंगे, महाकवि विद्यापति।
इनका जन्म स्थान बिपसी गांव मधुबनी है। श्रृंगार और भक्ति रस के ये कवि हैं। इनका इंपॉर्टेंट जो रचनाएं हैं वो कौन कौन सी है? कीर्तिलता, कीर्तिलता पताका भी याद रखेंगे। इसके बाद मणि मंजरा नाटिका, गंगा वाक्यावली, भूख परिक्रमा। चलिए अगला है बेलसार जल विद्युत परियोजना बिहार में किस नदी पर बनाई गई जल विद्युत परियोजना है? बेलसार, नाम याद रखेंगे, बेलसार जल विद्युत परियोजना। कोसी, कमला, सोन, बलान। आंसर याद रखेंगे सोन नदी। कौन सा है? सोन नदी पर बेलसार जल विद्युत परियोजना कहाँ? सोन नदी पर, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि पहली जल विद्युत परियोजना कौन सी थी तो दार्जिलिंग। कहाँ पे? दार्जिलिंग में। कब? अठारह में, ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखेंगे, अठारह में। चलिए, एशिया का पहला पनबिजली संयंत्र कौन सा है? दार्जिलिंग में। अगला है दुर्गावती चंद्रप्रभा, दुर्गावती चंद्रप्रभा करुनुती गुरिया खजूरी, नाम याद रखेंगे, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं। दुर्गावती चंद्रप्रभा करुनुती गुरिया खजूरी, दुर्गावती चंद्रप्रभा करुनुती गुरिया खजूरी, दो चार बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। क्या है, किसकी सहायक नदी है? किसकी, किस नदी की? महानंदा, बागमती, गंडक, कर्मनासा। क्या होगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा कर्मनासा, याद रखेंगे। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि ये बिहार का इस प्रकार से एक बिहार का हम लोग मैप खींच देते हैं, ठीक है, और मध्य से गंगा नदी प्रवाहित होती है बिहार में, नॉर्थ बिहार, साउथ बिहार। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे यूपी है और यहाँ पे बिहार है। बिहार और यूपी के बॉर्डर पे कर्मनासा नदी बहती है और इसकी सहायक नदी कौन कौन है? दुर्गावती, चंद्रप्रभा, करुणती, गोरिया, खजूरी, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला है बिहार का राजगीर पांच पहाड़ियों से घिरा है, निम्न में से कौन सा विकल्प राजगीर के पांच पहाड़ियों से संबंधित नहीं है? विपुलगिरी और रत्नागिरी, स्वर्णगिरी, उदयगिरी, वैभवगिरी और रत्नागिरी, आजादगिरी और बिंबगिरी। तो जैसा कि आप जानते हैं कि राजगीर में पांच पहाड़ियां हैं, तो ऐसे याद रखेंगे, पहला कौन सा है? विपुलगिरी, याद रखेंगे, पहला विपुलगिरी, इसके बाद उदयगिरी, ठीक है, उदयगिरी के बाद स्वर्णगिरी याद रखेंगे, रत्नगिरी याद रखेंगे, ठीक है, और वैभवगिरी, तो ये ध्यान में रखेंगे, विपुलगिरी, वैभवगिरी, उसके बाद याद रखेंगे उदयगिरी, स्वर्णगिरी और रत्नागिरी, ये पांच याद रखेंगे, भी भी यू एस आर, किसी प्रकार से आपको याद रखने हैं। चलिए, आजादगिरी और बमगिरी नहीं है। अच्छा, राजगीर में कुछ और इम्पोर्टेंट जो लोकेशन है, जैसे स्काई ग्लास ब्रिज है, घोड़ा कटोरा झील है, नेचर सफारी, विश्व शांति स्तूप, ब्रह्मकुंड, ये सारे कहाँ से संबंधित है? राजगीर से।
अगला है तीसवां राष्ट्रीय राज्य निर्वाचन आयुक्त सम्मेलन 15 से 17 मार्च 2024 तक निम्नलिखित में से कहां आयोजित किया गया? राजगीर, पटना, बोधगया, मुंगेर। आंसर क्या होगा? आंसर है बोधगया में, ये याद रखेंगे। अब याद रखेंगे बोधगया में आयोजन कब कब से कब तक है? 15 से 17 मार्च 2024 तक, ठीक है। अब इन जो किसने इसका जो है शुभारंभ किया है इस कार्यक्रम का, तो राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। वो कितने नंबर के राज्यपाल हैं? तो इकतालीसवें नंबर के, ये याद रखें, आजादी के बाद से क्रम में इकतालीसवें नंबर के हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद जो भी एग्जाम के लिए राज्यपाल से संबंधित फैक्ट हैं वो आपको पढ़ने हैं। जैसे नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है राज्यपाल की, तो राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति के प्रतिनिधि होते हैं। कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। राज्यपाल की व्यवस्था जो है पद वो अनुच्छेद एक सौ तिरपन के तहत है। इसके अतिरिक्त 155 में वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। इसके बाद इनकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए 35 वर्ष। शपथ कौन दिलाता है राज्यपाल को, तो वो चीफ जस्टिस ऑफ जो स्टेट है, स्टेट हाई कोर्ट है वो, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे, राज्यपाल को शपथ राज्य का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। चलिए अगला है गिरी सुमेल का युद्ध 5 जनवरी 1544 को किनके मध्य लड़ा गया था? गिरी सुमेल का युद्ध शेरशाह सूरी और बाबर, शेरशाह सूरी, हुमायूं, जहांगीर, मालदेव। तो गिरी सुमेल का युद्ध नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एक मुट्ठी बाजरे के लिए। चलिए तो ये याद रखेंगे, ये जो बाजरे वाला जो कथन है वो इसी युद्ध के संदर्भ में दिया गया है। तो क्या होगा आंसर? शेरशाह सूरी और मालदेव। क्या होगा? शेरशाह सूरी और मालदेव। हालांकि मालदेव राजा थे और इनके तरफ से जो जैताजी और कूपाजी, ये दो इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे जो सेनानायक थे, वो युद्ध में आए थे और शेरशाह सूरी से युद्ध होता है गिरी सुमेल नामक जगह पे। और जैताजी और कूपाजी का अदम्य साहस को देख करके शेरशाह सूरी को कहना पड़ता है कि वह मुट्ठी भर बाजरे के लिए दिल्ली का सल्तनत खो देता। तो ये कब हुआ था? पांच जनवरी 1544 को, ठीक है। कहाँ पे? तो मारवाड़, ये ध्यान में रखेंगे। अगला है बिहार में पंचायती, पंचायत निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया था? 2004, 5, 6, 7। आंसर हो जाएगा 2006 में, याद रखेंगे कौन सा? 2006 में 50% महिला आरक्षण 2006 में। बिहार में कैसा है? तो जो संरचना है वो पंचायती राज प्रणाली का यहाँ पे त्रिस्तरीय है, ठीक है, कहीं कहीं पे चार स्तरीय है, कहीं पे दो स्तरीय है, यहाँ पे तीन स्तरीय है।
अगला है 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम ने रोक लगाई। किस पर रोक लगाई छोटा नागपुर काश्त अधिनियम? ये आया कब था? तो 1908 में, ये भी ध्यान में रखेंगे। वन उत्पादों के स्वतंत्र उपयोग पर, वनों को जलाने पर, बैठ बेगारों पर, खुटकट्टी भूमि व्यवस्था पर। तो याद रखेंगे ये क्या है? बेठ बेगारों पर। क्या है? बेठ बेगारों पर, ये ध्यान में रखेंगे। अब इसका इफेक्ट आप भी पढ़ेंगे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा, श्री कृष्ण सिंह, राजकुमार शुक्ल। आंसर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। बिहार के बंगाल से पृथक्करण आंदोलन की वे आत्मा थे। कौन? सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। बंगाल से बिहार को अलग करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे और बिहार एवं उड़ीसा प्रांत का गठन उनके अथक प्रयासों का ही प्रतिफल था। अगला है अमीर सुबहानी। अमीर सुबहानी के स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के बाद निम्नलिखित में से कौन हाल ही में बिहार के मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं? बिहार में आईएएस का हाईएस्ट पोस्ट क्या होगा? मुख्य सचिव, ये याद रखेंगे। ब्रजेश मेहरोत्रा, चैतन्य प्रसाद, के विनोद चंद्रन, आर बी आर्लेकर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ब्रजेश मेहरोत्रा। याद रखेंगे ब्रजेश मेहरोत्रा को राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। पहले वे राजस्व व भूमि सुधार विभाग में थे। ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, बस आप याद रखेंगे सिर्फ नाम। कौन सा है नाम? ब्रजेश मेहरोत्रा। निम्नलिखित में से गलत कथन चुने। उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक का मुख्यालय सहरसा में है, जबकि दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक का मुख्यालय पटना में है। दूसरा है 1 जनवरी 2019 को मध्य बिहार ग्रामीण बैंक और बिहार ग्रामीण बैंक को मिलाकर दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक बनाया गया था। तीसरा है वर्तमान में उत्तर प्रदेश सॉरी वर्तमान में उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक की 1027 शाखाएं हैं और दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक की 1078 शाखाएं हैं। फिर है वर्तमान में उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक के ढाई करोड़ खाता धारक हैं और दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के तीन करोड़ खाता धारक हैं। अब देखिए ये प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हाल ही में कहा गया है कि उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक और दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक का विलय कर, कर दिया जाए, ठीक है, तो दोनों को साथ ही मर्ज कर दिया जाए, मिला दिया जाए। तो अब आपसे गलत कथन पूछा जा रहा है, इसमें आंसर क्या हो जाएगा? देखिए उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक का मुख्यालय सहरसा में है, ये बात गलत है, ये बात गलत है। क्यों? क्योंकि ये है मुजफ्फरपुर में। कहाँ पे है? मुजफ्फरपुर में। अब दक्षिण बिहार ग्रामीण का बैंक का मुख्यालय पटना में है, ये सही है, ठीक है। और दो तीन फैक्ट याद रखेंगे कि एक जनवरी को इससे पहले विलय किया गया था, एक जनवरी 2019 को किस किस का विलय किया गया था? तो बिहार ग्रामीण बैंक और मध्य बिहार, ये दोनों का विलय करके क्या बनाया गया? दक्षिण बिहार, दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक, ठीक है। अगर शाखा की बात की जाए तो ज्यादातर शाखा जो है दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक की है, वो कितनी है? एक हजार अठहत्तर।
और एक हज़ार सत्ताईस उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक की है, ठीक है। और ढाई करोड़ खाता धारक, ऑब्वियसली शाखाएं कम है तो ढाई करोड़ खाता धारक किसकी है? उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक की, और तीन करोड़ खाता धारक दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक की, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर याद रखेंगे कि मुजफ्फरपुर मुख्यालय है, सहरसा गलत हो जाएगा। अगला है स्वच्छता आंदोलन, सॉरी स्वच्छता अदालत के संबंध में, स्वच्छता अदालत लगाया जाता है के संबंध में असत्य कथन चुने। यह अदालत पटना के सभी पंचानवे वार्डों में हर शनिवार को लगाई जाती है। इस अदालत में वार्ड परिषद, वार्ड पार्षद, नगर निगम के अधिकारी और कार्यपालक पदाधिकारी, ठीक है, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मौजूद रहते हैं। सुनवाई वार्ड के अंदर ही उन जगहों पर होती है जहां गंदगी फैलाई जाती है। दोषी पाए जाने पर आर्थिक दंड के अलावा व्यक्ति का नाम काली सूची ब्लैक लिस्ट में प्रकाशित किया जाता है और धारा 133 के तहत कानूनी कार्रवाई भी की जाती है। अब आपको पूछा जा रहा है इसका आंसर क्या होगा, असत्य कथन कौन सा है? तो आप अगर देखेंगे तो पटना में पंचानवे वार्ड नहीं है, ठीक है। कितना वार्ड है? पचहत्तर वार्ड है। पटना में कितना वार्ड है? पचहत्तर। ये ध्यान में रखेंगे, पटना नगर निगम में पचहत्तर वार्ड है। और ये जो स्वच्छता अदालत का जो कंसेप्ट है ये यूनिक है पटना नगर निगम के संदर्भ में, याद रखेंगे। वार्ड पार्षद, नगर निगम के अधिकारी होते हैं, कार्यपालिका अधिकारी होते हैं इस अदालत में। सुनवाई वार्ड के अंदर ही उन जगहों पर होती है जहां गंदगी फैलाई जाती है। याद रखेंगे यहाँ पे ये जो अदालत लगाई जाती है इसमें कोई बाहर से कोई जज वगैरह नहीं आते हैं। यहाँ पे क्या हुआ है, कार्यपालक पदाधिकारी जो भी हैं वहाँ ऑफिसर वगैरह जो भी हैं वो सारे बैठते हैं और जो दोषी पाया जाता है उसे धारा 133 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाती है, दंड लगाया जाता है, ठीक है, पाँच हजार तक का दंड भी इसमें। अगला है बिहार खनिज। बिहार खनिज को लेकर के एक नियम बना गया, खनिज से रिलेटेड नियम बनाया गया है, उसके लिए एक आया है कानून, याद रखेंगे। बिहार खनिज समानुदान, अवैध खनन, परिवहन, भंडारण निवारण संशोधन नियमावली 2024, ठीक है। ये नियम पहले भी कुछ कुछ इसमें से नियम पहले भी था, उसमें संशोधन किया गया है, एडिट किया गया है, ठीक है। आप इस तरह से अमेंडमेंट कह सकते हैं। वैसे आप याद रखेंगे कि इसमें आपको प्रश्न पूछा जा रहा है कि असत्य कथन कौन सा है। ट्रैक्टर पर जुर्माना पच्चीस हजार रुपये से बढ़ाकर एक लाख रुपये की गई है। डंपर और ट्रक के लिए जुर्माना राशि छह लाख रुपये से बढ़ाकर आठ लाख की गई है। मिट्टी हटाने वाली मशीनों पर दस लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। इनमें से कोई नहीं। कौन सा असत्य है?
आंसर याद रखेंगे, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि ट्रैक्टर पर जुर्माना पच्चीस हजार रुपये से बढ़ा करके उसे चार गुना बढ़ा दिया गया है, यानी कि एक लाख कर दिया गया है। अब ट्रैक्टर अगर पाया जाता है अवैध खनन में, इस प्रकार बालू वगैरह का आप जानते होंगे कि बिहार में काफ़ी न्यूज में रहती है ये अवैध खनन, तो अगर ट्रैक्टर पकड़ाता है तो क्या होगा, एक लाख रुपए वसूले जाएंगे। अगर ट्रक या डंपर पकड़ाता है तो क्या होगा, छह लाख रुपए से बढ़ाकर अब आठ लाख कर दिया गया है, तो आठ लाख रुपए का भुगतान करना पड़ेगा। मिट्टी हटाने वाली मशीन वगैरह पकड़ाई जाएगी तो दस लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। यानी असत्य इसमें से कोई नहीं है, सभी सही। अगला है बिहार में मानव विकास, बिहार में मानव विकास उप मिशन के अंतर्गत कितने विभाग शामिल हैं? छह, आठ, सात, नौ। आंसर हो जाएगा सात विभाग। याद रखेंगे कौन कौन से विभाग। अब देखिए, मानव का, किसी भी व्यक्ति का, किसी भी मनुष्य का विकास करना है, उसके लिए अनेक मिशन है, अनेक विभागों के द्वारा। तो याद रखेंगे ये जो सात विभाग जो इसमें हम सबसे इंपॉर्टेंट किसी भी मनुष्य के ग्रोथ में, ठीक है, विकास में, बिहार से रिलेटेड अगर कोई बिहार के कोई भी व्यक्ति हैं, उनके विकास के लिए जो सात विभाग संयुक्त रूप से कार्य कर रहे हैं वो कौन कौन है? तो स्वास्थ्य, ठीक है, मानव विकास में स्वास्थ्य, शिक्षा, ठीक है, समाज कल्याण विभाग, उसके बाद अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग, क्योंकि विकास ज्यादातर इन्हें ही चाहिए, पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा इन्हें भी चाहिए, अल्पसंख्यक को भी चाहिए। तो ये कॉमन सा चीज है, समाज कल्याण, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, ये सब कॉमन सा चीज है। और विकास होने के लिए याद रखेंगे कि आपदा का प्रबंधन भी होना चाहिए, ऐसा ना हो कि विकास थोड़ा हो जाए फिर आपदा के कारण फिर वापस वो उसी स्थिति में पहुंच जाए। तो ये सारे आपको विभाग याद रखने, प्रीवियस ईयर में भी पूछा हुआ प्रश्न है ये। तो विभाग खास करके याद रखेंगे किसी भी मनुष्य के विकास के लिए आपको शिक्षा, स्वास्थ्य, आगे आप जानते होंगे कि शिक्षा में सुधार, शिक्षा में स्वास्थ्य में सुधार होना चाहिए, समाज कल्याण, ये सारे आप फैक्ट याद रखेंगे। आपदा प्रबंधन विभाग भी इंपॉर्टेंट है। अगला है, हाल ही में दो मार्च 2024 को बिहार में कहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड उर्वरक संयंत्र का उद्घाटन किया गया है? हाजीपुर, सासाराम, आरा, बरौनी। आंसर हो जाएगा बरौनी, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। बेगूसराय जिले में बरौनी नामक शहर में, ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखेंगे। चौथा उर्वरक संयंत्र है ये देश का। उन्नीस सौ बासठ में किसान, अच्छा एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि साथ ही साथ पशुधन के लिए डिजिटल डेटाबेस कौन सा है? भारत पशुधन।
इसे भी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया है। और एक किसान ऐप है उन्नीस सौ बासठ नाम से, उन्नीस सौ बासठ पूरा नाम ही है इसका, उन्नीस सौ बासठ किसान ऐप, इसका भी लॉन्च किया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए तो ये दोनों फैक्ट याद रखेंगे। भारत पशुधन नाम का डिजिटल डेटाबेस पशुधन के लिए, जितने भी पशु पक्षी हैं तो खास करके पशु हैं भारत में, तो वो इंपॉर्टेंट है। भारत पशुधन नाम का एक बनाया गया है डिजिटल डेटाबेस, इसमें रिकॉर्ड होगी। और उन्नीस सौ बासठ किसान ऐप भी राष्ट्र को समर्पित किया गया। अगला है महावीर के देहांत के बाद निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म का आध्यात्मिक नेता बना? ठीक है, गौतम इंद्रभूति, सुधर्मन, गोसाल, जम्बू स्वामी। तो महावीर के देहांत के बाद निम्नलिखित में से कौन बना है जैन धर्म का आध्यात्मिक नेता? आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा सुधर्मन। याद रखेंगे कौन है वो व्यक्ति, वो है सुधर्मन। अब देखिए, महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद सुधर्मन जैन धर्म के प्रधान, जैन संघ के प्रधान हुए तथा उनके बाद यानी सुधर्मन के बाद कौन आते हैं? तो जम्बू, वो प्रधान बनते हैं। अब विद्रोह जैन धर्म में अगर आपसे पूछा जाए कि प्रथम विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो जमाली, ठीक है, जामाली। अब महावीर के ग्यारह प्रधान शिष्य भी थे जिन्हें गणधर कहा जाता है। अगर आपसे पूछे कि महावीर के गणधर में कितने व्यक्ति थे तो वो हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह प्रधान शिष्य, ठीक है। गणधर नाम आपको दे दिया गया है, अगर आप याद कर सकते हैं तो याद कर सकते हैं, तो याद कर लें। इंद्रभूति, अग्निभूति, वायुभूति, तो भूति भूति वाला तो तीन ऐसे भी है, ठीक है। भक्त, सुधर्मन, मंडित, मौर्यपुत्र, अंकपति, अचल भ्राता, मेतार्य, प्रभास। तो प्रभास नाम इंपोर्टेंट है, याद रखेंगे प्रभास। चलिए अगला है, स्तूप एवं चैत्य निर्माण के निर्देश तथा इनमें स्थापित करने के लिए बुद्ध के अवशेषों को लेकर विवाद का विवरण सर्वप्रथम किसमें मिलता है? स्तूप और चैत्य। स्तूप मरने के बाद एक प्रकार से मकबरा तरह आप समझ सकते हैं जिसमें अवशेष रखी जाती है, ठीक है। और चैत्य पूजा गृह, जहां पे पूजा पाठ की जाती है, ठीक है। अब इन दोनों के निर्माण के निर्देश के किस प्रकार से निर्माण किया जाएगा, तो ये जो विवाद हुई थी इसका पहली बार जिक्र कहाँ पे मिलता है? मिलिंद पन्हों में, महापरिनिर्वाण सूत्र में, मंझिम निकाय में या ज्ञान प्रस्थान सूत्र में। तो ध्यान से अगर आप देखेंगे ये सारा क्या है, स्तूप है, चैत्य है, ये सारा याद रखेंगे अवशेष से रिलेटेड है। इसका अर्थ क्या है कि महापरिनिर्वाण सूत्र, महापरिनिर्वाण क्या कहा जाता है? बुद्ध, भगवान बुद्ध के देह त्याग की घटना क्या कहलाती है? महापरिनिर्वाण, ठीक है। तो महापरिनिर्वाण ये आप याद रखेंगे पाली में महापरिनिर्वाण निब्बान सूत्र नाम है, वही है महापरिनिर्वाण का ही, तो ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब महापरिनिर्वाण सूत्र में बुद्ध की शरीर धातु के दावेदार के नाम इस प्रकार मिलते हैं। अब देखिए आठ दावेदार थे। मगध राजा कौन है, ये इंपॉर्टेंट है, अजात शत्रु, ठीक है। अब कुछ और भी नाम है, जैसे पावा कुशीनगर के मल्ल, कपिल वस्तु के शाक्य, वैशाली के लिच्छवी, ये भी आपको ऐसे भी याद हो जाएगा, वैशाली के लिच्छवी, अलकप के बुली, रामगाम के कोलिय, पिप्पलिवन के मौर्य, वेठ द्वीप के ब्राह्मण, ठीक है। तो ऐसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी अगर आपको याद रखने हैं तो ये आठों नाम आप याद रख सकते हैं। अगला है प्रसिद्ध दशराग युद्ध, यानी दस राजाओं का युद्ध का उल्लेख है। दशराग ऋग्वेद में, सामवेद, यजुर्वेद, उपरोक्त में से कोई नहीं, दशराग युद्ध ऋग्वेद में है, ये याद रखेंगे। इसमें भी इंपॉर्टेंट है, दसों राजा का नाम अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप याद रखेंगे। पांच इंपॉर्टेंट राजा कौन है? अनु, यदु, द्रुह्यु, पुरु, तुर्वसु, ठीक है। इसके अतिरिक्त पांच और नाम है, अनिल, पख्त, भलानस, विशानी और शिव। ये नाम तो आपको ऐसे भी याद हो जाएगा, महादेव का नाम शिव, ठीक है। तो याद रखेंगे शिव, विशानी, भलनास, भोला बाबा भी याद रखते हैं, तो इस तरह से याद रख सकते हैं। विष पीने वाले शिव, विशानी, भालनास, पख्त, अनिल। चलिए, पुरुषनी नदी के तट पर यह युद्ध लड़ा गया था, ये इंपॉर्टेंट है। अगला है निम्नलिखित में से किस एक स्मृति में यह कथन मिलता है, राजपत्र कपड़े अथवा ताम्र पट्टिका पर लिखे जाते थे। राजपत्र यानी कि राजा जब संदेश देते थे तो वो जो पत्र भेजते थे राजा, तो राजपत्र जो होता था वो कपड़ा पे या फिर ताम्र पट्टिका यानी कि तांबा वाला जो प्लेट होता था उस पे लिखा जाता था। मनु स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, पराशर स्मृति, शंख स्मृति, आंसर हो जाएगा मनु स्मृति, ठीक है। तो ये याद रखेंगे कौन, तो मनु स्मृति। अगला प्रश्न है, अजातशत्रु ने पूर्वी भारत पर, पूर्वी भारत किसे बोला जाएगा? तो जैसे कि आप लोग ये जो पूरा वाला हिस्सा है जहां पे आपको वेस्ट बंगाल है, ठीक है, वेस्ट बंगाल हालांकि पूर्व में है, नाम है वेस्ट लेकिन है पूर्व में, भारत के पूर्व में है। ओडिशा है, ठीक है, तो ये वाला जो ये वाला जो एरिया है ये बिहार है, ठीक है, झारखंड है, ये सारा क्या है, पूर्वी बिहार, पूर्वी भारत का हिस्सा है। तो अजातशत्रु ने पूर्वी भारत पर मगध का आधिपत्य स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस गणराज्य के साथ 16 वर्षों तक युद्ध किया था? पावा और कुशीनारा के मल्ल, मिथिला के विदेह, रामग्राम के कोयलिय और वैशाली के लिच्छवी। आंसर हो जाएगा वैशाली के लिच्छवी, याद रखेंगे कौन है, वैशाली के लिच्छवी, ठीक है, ये याद रखेंगे। और लिच्छवी के हेड कौन थे उस समय में, चेटक, ये याद रखेंगे। हालांकि इसके नाना थे लेकिन फिर भी अगला है मौर्य शासनकाल में पिंडकर एक टैक्स था। पिंड कर, पिंड, पिंड गांव, श्रम के रूप में दिया जाने वाला कर, सिंचाई पर लगने वाला कर, गैर कृषि उत्पाद पर लगने वाला कर, एक ग्राम से संयुक्त रूप से संग्रहित टैक्स। तो पिंड कर क्या हो जाएगा? पिंड मतलब गांव, तो एक गांव से संयुक्त रूप से संग्रहित पिंड कर मौर्य शासनकाल में लगता था टैक्स, ठीक है। और भी बहुत सारे टैक्स हैं, जैसे पिंड कर जो पूरे गांव से संयुक्त रूप से वसूल किया जाने वाला कर था। भाग यह उपकर था कि आपको एक प्रकार से टैक्स देना है। प्रतिकर अतिरिक्त कर, हिरण्य अतिरिक्त नगद कैश वाला, याद रखेंगे कैश, हिरण कैश। प्रणय आपात कर जो एक बटा तीन से एक बटा चार भाग तक लिया जाता था इमरजेंसी के रूप में प्रणय, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। उदक भाग, उदक भाग सिंचाई टैक्स था। उत्संग उत्सवों में राजा को भेंट दिया जाता था। पार्श्व अधिक लाभ अर्जन पर अतिरिक्त कर था पार्श्व। अगला है कि संगम साहित्य कृति में उल्लेख है कि आर्यों ने विवाह, यानी कि विवाह को क्या बोला जाता था? विवाह को कर्णम बोला जाता था, कर्णम। तो विवाह का जिक्र, विवाह जो एक अनुष्ठान के रूप में या समारोह के रूप में जो विवाह पद्धति स्टार्ट की गई थी आर्यों के द्वारा, ठीक है, तो ये वाला बात कि आर्य ने ही विवाह प्रणाली प्रारंभ किया था, ये वाला जो विवाह का, ये जो चर्चा है ये संगम के किस साहित्य में मिलती है? तोलकापियम, एतुत तोरी, पट्टू पट्टा, पत्तू पट्टू, मणिमेखल। क्या होगा आंसर इसका? इसका आंसर हो जाएगा तुलकापियम। याद रखेंगे कौन सा है? तुलकापियर के द्वारा रचित है तुलकापियम, ठीक है। इसमें याद रखेंगे इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें धर्म जो चार पुरुषार्थ है, यानी कि पुरुष का अर्थ, पुरुष का अर्थ, पुरुष का मतलब जिसमें धर्म है, अर्थ है, कर, कर काम है और मोक्ष, ये चारों पुरुषार्थ में आता है, ठीक है। इसे ही क्या बोला गया है, अगर तमिल में देखा जाए तो अरम, पोरुल, इनबम, बिंदु, ठीक है, तो इसका भी जिक्र है। चार पुरुषार्थ, विवाह पद्धति, कर्णम, इनका भी जिक्र कहाँ है? तुलकापियम इसके द्वारा लिखा गया है। ये द्वितीय संगम साहित्य है, ये याद रखेंगे, ठीक है। तो तीन संगम हुई है, तो दूसरे वाले में ये लिखा गया है, तो द्वितीय संगम साहित्य में, हालांकि अब इसका कोई खास वो नहीं है। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी मैत्रक शासकों की राजधानी थी? बेसनगर, उज्जैन, गांधार, बल्लभी। मैत्रकों की राजधानी क्या है? बल्लभी, याद रखेंगे कौन सा है? बल्लभी, ठीक है। और चीनी यात्री ह्वेनसांग क्या कहते हैं बल्लभी को? फालवी, फालवी, ठीक है। बालाघाट गांव, बल्लभी अभी वर्तमान समय में कौन सा गांव के नाम से प्रसिद्ध हो गया है? बालाघाट, ठीक है। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से किस शैलेंद्र राजा ने नालंदा में नालंदा में एक मठ का निर्माण किया और पाल सम्राट देवपाल से इसके रख रखाव के लिए पाँच गाँव दान देने का निवेदन किया? धरणींद्र वर्मन, चौरामणि वर्मन, बालपुत्र देव, श्री मार विजय हुंग वर्मन। पाल सम्राट देवपाल से रखरखाव के लिए पाँच गाँव दान देने के लिए किसने कहा है? शैलेंद्र राजा। बालपुत्र देव कौन है वो व्यक्ति? बालपुत्र देव, ठीक है, ये भी ध्यान में रखेंगे। चलिए अब एक और भी है, देवपाल के बारे में बौद्ध धर्म में परम सौगात नाम से उनका वर्णन किया गया है, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। और बौद्ध धर्म की पुनर्स्थापना करने वाले हैं देवपाल, बौद्ध धर्म की पुनर्स्थापना करने वाले हैं देवपाल, ये बात किसने कही है? तो तारानाथ ने, ठीक है, याद रखेंगे कि तारानाथ ने देवपाल को बौद्ध धर्म की पुनर्स्थापना करने वाला कहा है, उसने बौद्ध विहारों के निर्माण में योगदान दिया था। चलिए, निम्नलिखित शासकों में से किसने हजरत ए आला की पदवी धारण की? बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह सूरी। किसने हजरत ए आला की पदवी धारण की है? तो शेरशाह सूरी ने, याद रखेंगे, किसने? शेरशाह सूरी ने। और ये कब धारण की है? तो नुसरत शाह, बंगाल के, याद रखेंगे, बंगाल के शासक नुसरत शाह को हरा करके 1528 में शेरशाह सूरी ने किसकी उपाधि धारण की? हजरत ए आला, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। अगला, निम्नलिखित में से किसने अब्दुल रज्जाक को देवराय द्वितीय के दरबार में राजदूत के रूप में भेजा था? किसे भेजा था राजदूत बना के? अब्दुल रज्जाक को। कौन बना के भेजा था? तो शाहरुख खान। मजाक कर रहा हूं, खुरासान का सुल्तान शाहरुख। कौन? खुरासान का सुल्तान शाहरुख, याद रखेंगे 1443 ईस्वी में देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर पहुँचा था। कौन? तो अब्दुल रज्जाक। किसके कहने पे? तो खुरासान का सुल्तान शाहरुख के कहने पे, ठीक है, ये याद रखेंगे। ईरान वाला जो एरिया है, इराक ईरान वाला जो सीरिया वगैरह वाला है, वही सब क्या है? खुरासान, ठीक है। चलिए अगला है, 1561 में आधम खां और पीर मोहम्मद खान के मालवा पर आक्रमण, मालवा पर आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? कब? 1561 में ये आधम खां और पीर मोहम्मद खान के वहां का था दिलावर खां, महमूद खिलजी, सुजात खान, बाज बहादुर। कौन होगा आंसर? मालवा पर आक्रमण करने के टाइम पीरियड में बाज बहादुर, याद रखेंगे, काफी इंपोर्टेंट कहानी भी है इस पे। तो 1561, अब ये टाइम पीरियड कौन सा है? तो पेटीकोट शासन। आपको मैंने बताया है कि पंद्रह सौ 1560 से लेकर के पंद्रह तक अकबर के जो संरक्षक थे बैरम खां, उन्हें हज पर भेज दिया गया था कि आप अब शासन से बाहर हो जाइए। ठीक है, बैरम खां को निकाल दिया गया था। अकबर की जो आ, माता थी, सौतेली माता, वो थी महामंगा। ठीक है, तो महामंगा याद रखेंगे, उन्हीं का शासन चल रहा था। चूंकि वो स्त्री थी इसीलिए इस टाइम पीरियड को पेटीकोट शासन कहा जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये याद रखेंगे कि 1560, यहाँ पे 1561 में ये युद्ध हुआ है, यानी कि इस युद्ध में इंपॉर्टेंट रोल किसका होगा? महामंगा का होगा। तो महामंगा के ही पुत्र, याद रखेंगे, महामंगा के ही पुत्र थे आधम खां। ये जो आधम खां ये किनके पुत्र थे? महामंगा के पुत्र थे। ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पे आपको दिखाई देगा अपनी माँ के प्रभाव के कारण ही मालवा अभियान का नेतृत्व करने के लिए इन्हें चुना गया था। किन्हें? आधम खां को। और ये जाते हैं बाज बहादुर को हराते हैं, ये याद रखेंगे। और बाज बहादुर जो थे वो काफी प्रतिष्ठित व्यक्ति थे, नाचने गाने आदि का शौकीन थे, संगीत का शौकीन थे। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्मस्थान कौन सा था? शेख निजामुद्दीन औलिया का अजमेर, बदायूं, लाहौर, मुल्तान। तो शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्मस्थान कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बदायूं। याद रखेंगे कौन सा है, तो बदायूं। ठीक है, अब एक चीज और याद रखेंगे, इनके पिताजी निजामुद्दीन औलिया का जन्म कब हुआ था? पंद्रह अक्टूबर 1238 में। ठीक है, आपको पता होगा 1236 में सुल्तान, कौन से सुल्तान गद्दी पे बैठे थे? ठीक है, तो 1236 में कौन से सुल्तान गद्दी पर बैठे थे, आपको ये कमेंट करना है। ठीक है, एक प्रश्न मेरे तरफ से आपके लिए, 1236 ईस्वी में, ठीक है, कौन से दिल्ली सल्तनत पे किसका शासन स्थापित हुआ था, आपको ये बताना है। और ये जो टाइम पीरियड है, ठीक है, यही है निजामुद्दीन औलिया का टाइम पीरियड, 15 अक्टूबर 1238, दो वर्ष के बाद। इनके पिताजी का नाम क्या था? तो हजरत सैयद अहमद बुखारी। निजामुद्दीन औलिया के पिताजी का नाम पूछा गया है, आपको याद रखना है हजरत सैयद अहमद बुखारी। ठीक है, ये याद रखेंगे। अब निजामुद्दीन औलिया के जन्म को कुछ लोग 1233, 1236 मानते हैं, तो वो कंफ्यूज नहीं करना है आपको, एग्जैक्ट डेट 33, 36, 38 नहीं पूछा जाएगा, इनके पिताजी का नाम पूछा जा सकता है। और एक टाइम पीरियड आपको याद रखना, ऑप्शन में अगर 1236 है तो 36 लगाएंगे, 33 है तो 33 लगाएंगे, 38 है तो 38 लगाएंगे, लेकिन उसी टाइम फ्रेम में है। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वीराज चौहान ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के समकालीन थे, यानी उसी टाइम पीरियड में थे ये भी। फिर है गयासुद्दीन तुगलक शेख निजामुद्दीन औलिया के समकालीन थे। उपरोक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा एक और दो दोनों। ठीक है, याद रखेंगे। सही आपसे पूछा गया है तो दोनों सही है। पृथ्वीराज चौहान, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और गयासुद्दीन तुगलक, शेख निजामुद्दीन औलिया। ठीक है, तो ये दोनों याद रखेंगे। चलिए अगला है, निम्नलिखित में शेरशाह के प्रशासन की सबसे निचली इकाई का नाम क्या था? शेरशाह सूरी के प्रशासन की, ठीक है, जागीर, महाल, परगना, सरकार। याद रखेंगे सरकार जिला होता था, परगना एक तरह से ब्लॉक होता था, महाल मोहल्ला कह सकते हैं, और जागीर तो याद रखेंगे आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जागीर। याद रखेंगे गांव या जागीर आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तीन वर्गों में विभाजित था स्थानीय शासन शेरशाह सूरी का। सबसे ऊपर जिला में सरकार, मोहल्ला या ब्लॉक परगना, ये याद रखेंगे, ग्राम या जागीर। अगला है मुगल सा, मुगल साम्राज्य के विघटन के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसको वजीर गाजीउद्दीन इमादुल मुल्क ने अपदस्थ किया था, यानी कि गद्दी से उतार दिया था। वजीर मतलब क्या होता है? प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री, वजीर मतलब प्रधानमंत्री। नाम कौन सा है? गाजीउद्दीन इमादुल मुल्क। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। पूछा जा रहा है कि मुगल साम्राज्य के विघटन के संदर्भ में, यानी कि जब मुगल साम्राज्य का विघटन हो रहा था, मुगल साम्राज्य का पतन हो रहा था, उस टाइम में जो प्रधानमंत्री गाजीउद्दीन इमादुल मुल्क थे वो किसे अपदस्थ कर दिए थे? एक प्रधानमंत्री होकर के बादशाह को गद्दी से उतार दिए थे। ऑप्शन है मोहम्मद शाह आलमगीर द्वितीय, अहमद शाह अकबर द्वितीय। क्या होगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे अहमद शाह। कौन है? अहमद शाह। याद रखेंगे कौन है? अहमद शाह। 28 अप्रैल 1748 ईस्वी को अहमद शाह को गद्दी पर बैठाया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, उसने अवध के सूबेदार सफदर जंग को अपना वजीर तथा कमरुद्दीन खां के लड़के मुइन उल मुल्क को पंजाब का सूबेदार नियुक्त किया। कब ये गद्दी पर बैठते हैं? तो याद रखेंगे, कुछ टाइम आपको मैं बता रहा हूं, आपको वो याद टाइम याद रखने हैं। जैसे 1707 में क्या होता है, 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। कब? 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। बहादुर शाह प्रथम इसके बाद गद्दी पे बैठते हैं, हालांकि वो ज्यादा समय तक नहीं रह पाते हैं। ठीक है, इसके बाद 1712 याद रखेंगे, 1712 में याद रखेंगे जहांदार शाह। ठीक है, और उसके बाद याद रखेंगे 1713 फर्रुखसियर, 1713 फर्रुखसियर, फर्रुखसियर के बाद 1713 से लेकर 1719 तक फर्रुखसियर का टाइम पीरियड होता है, 1719 तक। इसके बाद कौन आते हैं? तो दो व्यक्ति आते हैं, रफी दर्जात, रफी उद्दौला, काफी कम समय के लिए। ठीक है, रफी दर्जात, रफी उद्दौला, ये दोनों उन्नीस में ही, सत्रह सौ उन्नीस में ही आते हैं। और उसके बाद तीसरे व्यक्ति मोहम्मद शाह रंगीला, याद रखेंगे क्या नाम है, मोहम्मद शाह रंगीला, वो कब आते हैं? तो वो आते हैं सत्रह सौ उन्नीस में। मोहम्मद शाह रंगीला कब आते हैं? सत्रह सौ उन्नीस में। कब तक रहते हैं? सत्रह सौ अड़तालीस तक। और मोहम्मद शाह रंगीला के बाद सत्रह सौ अड़तालीस में कौन आते हैं? अहमद शाह। सत्रह सौ अड़तालीस में कौन आते हैं? अहमद शाह। ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये आते हैं। अब क्या होता है, तो कुछ अहमद शाह के द्वारा नियुक्ति की जाती है सत्रह सौ अड़तालीस में। जब ये बादशाह बनते हैं तो अपने वजीर वगैरह को नियुक्त करते हैं, लेकिन आपसी खटपट के कारण क्या होता है, दो जून सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक आते आते, सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक आते आते अहमद शाह को अपदस्थ करके, याद रखेंगे आलमगीर द्वितीय के नाम से इन्हें अजीजुद्दीन को बनाया जाता है, गद्दी पर बैठाया जाता है। आलमगीर द्वितीय आते हैं कब? सत्रह सौ अड़तालीस में, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे, सॉरी सत्रह सौ चौवन में, ठीक है, सत्रह सौ चौवन में। हालांकि ज़्यादा टाइम तक ये नहीं रह पाते हैं। और उसके बाद और, आप याद रखेंगे कि उसके बाद फिर अहमद शाह के बाद आलम ये आ जाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में, इतना नाम आपको कम से कम याद रखना है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चंपत राय ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया, वीर सिंह बुंदेला ने औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया। उपरोक्त कथन में से कौन सा सही है? क्या होगा आंसर? केवल एक, एक और दो, केवल दो, ना तो एक ना ही दो। आंसर हो जाएगा ना तो एक ना ही दो, याद रखेंगे। क्या होगा? ना तो एक ना ही दो। क्यों? क्योंकि चंपत राय, याद रखेंगे, ये जहांगीर के टाइम पीरियड में नहीं, जहांगीर के टाइम पीरियड में नहीं, याद रखेंगे किसके टाइम पीरियड में? शाहजहां के टाइम पीरियड में, शाहजहां के टाइम पीरियड में। कौन? तो शाहजहां के टाइम पीरियड में चंपत राय का विद्रोह हुआ था। और वीर सिंह बुंदेला का विद्रोह किसके टाइम पीरियड में हुआ था? तो जहांगीर के समय में, याद रखेंगे वीर सिंह बुंदेला का, वीर सिंह बुंदेला का इसका जहांगीर के समय में, ठीक है। तो ये याद रखेंगे जहांगीर के जहांगीर के, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। चलिए बाकी आप एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में मराठे और निजाम हैदर अली के विरुद्ध और अंग्रेजों के विरुद्ध अंग, अंग्रेजों के साथ थे। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में मराठों और निजाम के अंग्रेजों के विरुद्ध हैदर अली का साथ दिया था। अब बोला जा रहा है कि दो मैसूरी के साथ युद्ध हुआ है अंग्रेजों के साथ, अंग्रेजों के साथ याद रखेंगे, अंग्रेजों के साथ याद रखेंगे, एंग्लो एंग्लो मैसूर युद्ध हुआ है। तो एंग्लो मैसूर युद्ध दो हुआ है, पहला और दूसरा, ठीक है। तो टोटल चार हुए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। यहाँ पे आपको दो ही के बारे में बोला जा रहा है, पहला वाला और दूसरा वाला, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि पहले वाले में, पहले वाले में मैसूर के साथ, यानी कि टीप मैसूर यानी कि हैदर अली, पहले में कौन थे? हैदर अली। तो हैदर अली के साथ मराठे और निजाम हैदर अली के विरुद्ध थे अंग्रेज के साथ, यानी कि मैसूर वर्सेज मराठा निजाम अंग्रेज, ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे। और दूसरे में बोला जा रहा है कि मराठा और निजाम अंग्रेजों के विरुद्ध हैदर अली के साथ था, तो मैसूर यानी कि हैदर अली के साथ कौन था? हैदर अली के साथ मराठा और निजाम, ये दोनों था, वर्सेज कौन? अंग्रेज। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको पूछा जा रहा है कि कौन सा सही है, एक दो, एक और दो, केवल दो, ना तो एक ना ही दो। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे क्या होता है, पहला जो युद्ध होता है उसमें हैदर अली क्या करता है, मराठा और निजाम को एक साथ ले करके अपने गुट में ले आता है, ठीक है। बोलता है जब आपको पैसा ही चाहिए तो मैं दे रहा हूं और आप मेरे तरफ आ जाइए। तो मराठा और निजाम, तो ये भी गलत हो गया स्टेटमेंट, और दूसरा भी स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जस्ट उल्टा है। दूसरे वाले में मराठा और निजाम अंग्रेजों के विरुद्ध हैदर अली के साथ थे, ये बात गलत है, ये पहले वाले में थे, ठीक है, ये पहला में था। दू-, दूसरा यहाँ दिया, दूसरे में क्या होता है कि वो एंटी हो जाते हैं, ठीक है, तो वो विपक्ष में चले जाते हैं, तो ये ध्यान में रखेंगे, ना तो एक ना ही दो। अब बाकी एक्सप्लेनेशन आप पढ़ेंगे, ठीक है, समय का अभाव रहता है। अगला है स्वतंत्रता पूर्व भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिविल प्रक्रिया संहिता यानी कि code of civil procedure CCP, ठीक है, उसके बाद है code of criminal procedure CCP. अब देखिए ये जो सिविल है, सिविल यानी कि नागरिक, और ये जो क्रिमिनल है यानी कि अपराध, तो ये नागरिक वाला जो है इसमें क्या होता है, जैसे जमीन वगैरह का है, ठीक है, तो शादी विवाह तलाक इस तरह का जो भी, जो भी केस बनता है वो याद रखेंगे सिविल प्रोसीजर के तहत, ठीक है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि सिविल प्रोसीजर क्या है, कि क्या-क्या प्रोसेस हमको फॉलो करने हैं अगर इस तरह के क्राइम होते हैं तो, ठीक है।
और आपराधिक प्रक्रिया संहिता अगर कहीं कुछ क्राइम हो जाता है, रेप मर्डर वगैरह कुछ हो जाता है, तो वहां पर क्रिमिनल प्रोसीजर लगाया जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा है, सिर्फ इतना ही पूछा जा रहा है कि डेट आपको बताना है। 1860 में सिविल प्रोसीजर कोड लागू हुआ, अठारह में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड लागू हुआ। कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो आपको पता होगा कि हाल में ही नए नए कानून बनाए गए हैं, सबका नाम को रीनेम कर दिया गया है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? ना तो एक ना ही दो। क्यों? क्योंकि याद रखेंगे सिविल प्रक्रिया संहिता यानी कि किस प्रकार से किसी को भी किस प्रोसीजर के तहत किसी को अरेस्ट करना है, ये सारा चीज किसमें आता है? प्रोसीज प्रोसेस वाला, प्रक्रिया वाला में। ठीक है, तो ये अठारह सौ उनसठ को लागू हुआ था, जबकि आपराधिक प्रक्रिया वहां पर अठारह सौ इकसठ याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा डेट को सिर्फ याद रखना है। अगला है प्रथम कर्नाटक युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रथम कर्नाटक युद्ध, आपको पता होगा कर्नाटक के शासक को अंग्रेजों का सपोर्ट था। ठीक है, ये ध्यान में रखें, कर्नाटक के शासक को अंग्रेज का सपोर्ट था और फ्रांसीसी याद रखेंगे उसमें क्या कर रहे थे, फ्रांसीसी के साथ उनका युद्ध चल रहा था इनडायरेक्टली। ठीक है, तो यहाँ पे कर्नाटक युद्ध जब भी मैं बात करूं तो आपको डायरेक्ट याद रखना है British versus French, British versus French. ठीक है, तो ये याद रखना। अब आपसे बोला जा रहा है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध के बारे में, यह 1746 में प्रारंभ और 1748 में समाप्त हुआ। दूसरा है कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन ने इस युद्ध में अंग्रेजों की ओर से दखलंदाजी की। तीसरा है चंदा साहब को बंदी बनाकर उन्हें फांसी दे दी गई। और चौथा है युद्ध के उपरांत फ्रांसीसियों द्वारा मद्रास अंग्रेजों को वापस कर दिया गया। इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो तीसरा वाला गलत है। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये जो चंदा साहब को बंदी बनाकर उन्हें फांसी दी जाने वाली घटना है, ये द्वितीय कर्नाटक युद्ध की है। कब की है? सेकेंड कर्नाटक वार की। ठीक है, तो ये जो फर्स्ट कैनेटिक वार है इसमें 1746 में ये स्टार्ट होता है, 1748 तक चलता है, ये बात सत्य है। कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन ने इस युद्ध में अंग्रेजों की ओर से दखलंदाजी की, ये भी सत्य है। अंग्रेजों को कौन सपोर्ट कर दिया? कर्नाटक के नवाब कौन थे? अनवरुद्दीन। इसके बाद युद्ध के बाद फ्रांसीसी क्या करते हैं, तो मद्रास को वापस अंग्रेजों को कर देते हैं। मद्रास उस समय में आपको पता होगा कि ये जो दक्षिण भारत है यहाँ पे ये मद्रास प्रोविंस था। क्या था? मद्रास प्रोविंस। ठीक है, सारा जो भी यहाँ पे एरिया आपको नजर आ रहा है ये सारा जहाँ राजा वगैरह का शासन था उसे छोड़ करके बाकी, तो क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा? एक दो और चार, एक दो और चार, एक दो और चार, ठीक है, याद रखेंगे। अब इसको, इसका एक्सप्लेनेशन आप पढ़ेंगे, ठीक है, आप पॉज करके भी पढ़ सकते हैं यहाँ भी, अन्यथा आप पीडीएफ डाउनलोड करके आराम से उसे बैठ के पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे। एग्जाम तक आप इतने बार पढ़ चुके हो कि एक भी इसमें से आपको पॉइंट मिस नहीं करना है, ठीक है। एग्जाम में आपका कॉन्फिडेंस लेवल यूं ही बहुत ज़्यादा हो जाएगा जब आप सारा क्वेश्चन आप एक बार गो थ्रू हो जाएंगे तो। अगला है चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध का प्राथमिक कारण निम्नलिखित में से क्या था? चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध, ठीक है, मैंने आपको बताया था पहले और दूसरे, पहले वाले में क्या था? पहले वाले में हैदर अली को किसका सपोर्ट मिल रहा था? पहले वाले में हैदर अली को किसका सपोर्ट मिल रहा था? तो आपको पता होगा निजाम, हैदराबाद के निजाम और साथ ही साथ मराठाओं का सपोर्ट मिल रहा था हैदर अली को, तो वो अंग्रेजों से जीत जाता है, वर्सेज ब्रिटिश जीत जाता है। लेकिन बाद में निजाम और मराठा को कौन अपने पाले में कर लेता है? तो ब्रिटिश। द्वितीय कर्नाटक द्वितीय मैसूर वार में क्या होता है? आंग्ल मैसूर वार में ब्रिटिश निजाम और मराठाओं को अपने पक्ष में कर लेता है, ठीक है। यहाँ पे चौथा है जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है, वो वाला युद्ध के बारे में आपसे बोला जा रहा है, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि प्राथमिक कारण क्या था चौथा मैसूर युद्ध होने का? मद्रास में ब्रिटिश क्षेत्रों पर टीपू का आक्रमण, टीपू की शक्ति को पूरी तरह से नष्ट करने के उद्देश्य से अंग्रेजों का मैसूर पर आक्रमण, अंग्रेजों के सहयोगी हैदराबाद पर टीपू का आक्रमण, टीपू के विरुद्ध निजाम और अंग्रेजों के मध्य सहसंबंध। तो अभी वापस हम लोग वहीं आ जाते हैं, टीपू के विरुद्ध निजाम का और अंग्रेज के मध्य क्या होता है? सहसंबंध स्थापित हो जाता है। आप लोग पढ़े होंगे संधि, वो जो सहयोग वाला संधि है वो आप पढ़े होंगे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। वापस आ जाते हैं सत्रह सौ अंठानवे में वेलेजली आते हैं, ये सारा चीज आपको एक एक्सप्लेनेशन में पढ़ना है, ठीक है। चलिए, आपका नॉलेज, आपका जो नॉलेज है वो इनरीच होगा, इसलिए आपको एक्सप्लेनेशन अवश्य पढ़ने हैं, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। लाखों क्वेश्चंस पढ़ने से अच्छा है कि आप चंद हजार क्वेश्चंस पढ़ें जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो, जो एग्जाम में आते हो। कि जितने भी आपको यहाँ प्रश्न दिखाई दे रहे हैं वो सारे प्रश्न किसी ना किसी पीसीएस में पूछे गए हैं, या तो यूपीएससी में पूछे गए हैं, या तो प्रैक्टिस सेट में बार बार रिपीटेड हैं, ठीक है, या तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं बीपीएससी का ही, ठीक है। तो स्पेशलाइज क्वेश्चंस ढेर सारे हैं इसमें, और मैं प्रयास करता हूं कि इजी टू मॉडरेट हर प्रकार के प्रश्न आपको दूं, ठीक है ना। तो इसमें भी याद रखेंगे सौ क्वेश्चंस मैं हमेशा चाहता हूं कि डिफिकल्ट रहे, क्योंकि जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो यही सौ क्वेश्चंस आपको इजी मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको डिफिकल्ट दिया जा रहा है ताकि आप पूरी तरह से तैयार हो जाए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अवध ने सुजाउद्दौला के अधीन अंग्रेजों के साथ सहायक संधि की व्यवस्था को स्वीकार किया। हैदराबाद के निजाम ने लॉर्ड वेलेजली के काल में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि की। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? अब यहाँ पे हर प्रश्न में आपको ये जरूर देखना है कि पूछा क्या जा रहा है, तो सही पूछा जा रहा है। तो अवध के सुजाउद्दौला के अधीन अंग्रेजों के साथ सहायक संधि की व्यवस्था को स्वीकार किया गया और हैदराबाद के निजाम ने लॉर्ड वेलेजली के काल में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि की। इसमें से कौन कौन सा सही है? केवल एक, एक और दो, केवल दो, ना तो एक ना ही दो। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा केवल दो। पहला गलत है, दूसरा सही है। ठीक है, अब याद रखेंगे कि सुजाउद्दौला का जो टाइम पीरियड है ये कब है? सत्रह सौ चौवन से लेकर के सत्रह सौ पचहत्तर तक। कब तक? सत्रह सौ पचहत्तर तक। और जैसा कि आपको पता होगा कि ये वाला जो संधि वाला जो नियम, संधि का जो कंसेप्ट है, सहायक संधि करने का जो कंसेप्ट है, ये सबसे पहले किसने किया है? तो सत्रह सौ अंठानवे में हैदराबाद के निजाम ने किया है। वो पहला राज्य था। तो जो पहला राज्य सत्रह सौ अंठानवे में करने वाला है तो सत्रह सौ चौवन पचहत्तर ये सारा डेट पीछे आ जाता है। तो अवध का सुजाउद्दौला ये तो ऐसे भी गलत हो गया, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। ठीक है, और हैदराबाद के निजाम लॉर्ड वेलेजली के काल में, अब लॉर्ड वेलेजली का टाइम पीरियड आपको पता होगा सत्रह सौ अंठानवे से लेकर के अठारह सौ, सत्रह सौ अंठानवे से लेकर के अठारह सौ पाँच तक, अठारह सौ पाँच तक, ठीक है, लॉर्ड वेलेजली का। चलिए अगला है उन्नीस सौ छह में स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला, स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला स्व, स्व मतलब अपना, अपना शासन, अपना शासन, ठीक है, अपना शासन। अब ये जो स्वराज है ये थोड़ा सा आपको और भी समझना है। अपना शासन यानी कि कानून बनाने में हमारी भूमिका होनी चाहिए, कानून बनाने में और कल्याणकारी कार्य में, कल्याणकारी कार्य में हमारी महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए। ठीक है, ये जो उन्नीस सौ छह में स्वराज का जो कंसेप्ट आया था दादा भाई नेहरू जी के टाइम, ठीक है, तो क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है? क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि उन्नीस सौ छह में स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? ऑप्शन है Dada Bhai Naoroji, G K Gokhale, P Anand Charlu, B G Tilak. Answer हो जाएगा दादा भाई नेरोजी। ठीक है, याद रखेंगे स्वराज, बहिष्कार, स्वदेशी, राजकीय शिक्षा, ये सारा जो प्रस्ताव था ये इंपॉर्टेंट, ये मेंस में भी आपको पढ़ना है तो वहां बात करेंगे। सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल स्थापित करने का निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य उद्देश्य था? एशियासिक, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल स्थापित कब किया गया? सत्रह सौ चौरासी में।
ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? इंग्लिश सिविल सेवकों को भारतीय कानून में प्रशिक्षित करना, भारतीय भाषाओं तथा धर्म ग्रंथों के अध्ययन को प्रोत्साहन देना, पुरातात्विक सर्वेक्षण तथा उत्खनन का संचालन करना, भारत में अंग्रेजी रीति रिवाजों तथा परंपराओं को प्रोत्साहन देना। क्या लक्ष्य था, मुख्य उद्देश्य क्या था? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना अंग्रेजों के द्वारा क्यों की गई थी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? भारत में क्या हो जाएगा? भारतीय भाषाओं तथा धर्म ग्रंथों के अध्ययन को प्रोत्साहन देना। ठीक है, भारतीय भाषाओं तथा धर्म ग्रंथों के अध्ययन को प्रोत्साहन देना, ये याद रखेंगे। बाकी एक्सप्लेनेशन आप पढ़ेंगे। विलियम जोन्स का नाम इंपॉर्टेंट है, सत्रह सौ चौरासी एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। जब 1833 में राजा राम मोहन राय का निधन हुआ तब ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने संभाला? विजय कृष्ण गोस्वामी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, देवेंद्र नाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन। किसने संभाला? आंसर क्या हो जाएगा? देवेंद्र नाथ टैगोर। हालांकि बीच में महर्षि द्वारिकानाथ टैगोर और रामचंद्र वागीश के हाथों में ब्रह्म समाज चला था, लेकिन इसके बाद देवेंद्रनाथ टैगोर को से इसे सौंप दिया गया। अगला है भारत में अंग्रेजों के राजस्व प्रशासन के संदर्भ में राजस्व प्रशासन, अब ये क्या है, जैसे रेवेन्यू, रेवेन्यू कैसे इकट्ठा होगा, ठीक है, तो जो कृषि से जो टैक्स वगैरह इकट्ठा किया जाएगा वही है राजस्व। तो बोला जा रहा है कि राजस्व प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित कौन रैयतवारी बंदोबस्त तथा इसके कार्यान्वयन से संबंध होने के लिए जाना जाता है। रैयतवारी बंदोबस्त तीन प्रकार का बंदोबस्त था, जमींदारी, रैयतवारी, महालवारी। ठीक है, तो ये जो रैयतवारी था यही सर लगभग पचास परसेंट, इक्यावन परसेंट जो क्षेत्र है उसमें रैयतवारी व्यवस्था लागू थी। ऑप्शन है Thomas Munro, Sir Charles Napier, R M Bird, Jonathan Duncan. Answer क्या हो जाएगा? आंसर थॉमस मुनरो। कौन है? थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड, दो नाम इंपोर्टेंट है, थॉमस मुनरो, कैप्टन रीड। रैयतवारी याद रखेंगे। बारामहल तमिलनाडु में सबसे पहले प्रायोगिक स्तर पर इसे स्टार्ट किया गया था। कुल ब्रिटिश क्षेत्र का इक्यावन प्रतिशत पर यही रैयतवारी व्यवस्था थी। ठीक है, अगला है भारत में प्रारंभिक अंग्रेजी प्रशासन के संदर्भ में किस अधिनियम के अंतर्गत बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष भारतीय मामलों का मंत्री बना? पहले बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था। अब आपको एक बात बताता हूं कि जैसे क्या होता है board of director, board of director, अब इससे भी पहले थोड़ा सा हम लोग कंसेप्ट समझेंगे। ठीक है, सबसे पहले कोई भी कंपनी है, कोई भी कंपनी जैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट व्यक्ति होंगे जिसके पास ज्यादा शेयर होगा। ठीक है, तो यही है ग्रुप, इसे ही बोर्ड कहा जाता है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो होते थे वो इंपॉर्टेंट व्यक्ति होते थे कंपनी के।
और वही डायरेक्शन देते थे कि किस प्रकार से आगे कंपनी को ग्रो ग्रो करना है, कंपनी का भारत में कंपनी ग्रो करे, किस प्रकार से नियम कानून बनाना है, इस तरह से। बाद में क्या होता है, अंग्रेज को ये एहसास होता है कि केवल हम लोग यहाँ से बैठ करके डायरेक्शन देंगे इससे काम नहीं चलेगा, कुछ और भी काम करना पड़ेगा। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन होता है और ये क्या करता है, कंट्रोल करता है। कंट्रोल करने का मतलब कहाँ युद्ध करना है, किससे किसके साथ शांति स्थापित रखनी है, ये सारा जो निर्णय होता था भारत के अंदर ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल के माध्यम से किया जाता। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का काम क्या होता था, रेवेन्यू इकट्ठा करना, पैसे इकट्ठा करना, ठीक है। और भी बहुत सारा काम होता था। तो ये सारा इंपोर्ट आपको अंतर समझने हैं, बस डायरेक्शन देना और ये क्या है, कंट्रोल करना। कंट्रोल कैसे होगा, युद्ध के माध्यम से, आप इस तरह से याद रख सकते हैं। तो बोला जा रहा है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल का जो हेड होता था वो भारतीय मामलों का मंत्री बन गया बाद में, लेकिन ये आया कब था, किस अधिनियम के अंतर्गत आया था? सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, सत्रह सौ अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तैंतीस का एक्ट। क्या होगा आंसर? सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। ये याद रखें, कौन सा? सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। चलिए एक्सप्लेनेशन आप पढ़ेंगे, मैं आप पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लॉर्ड वेलेजली ने ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों के निजी व्यापार के लिए दस्तक को अंतिम रूप से समाप्त कर दिया। लॉर्ड वेलेजली ने दस्तक को समाप्त किया था, कर्मचारियों के निजी व्यापार के लिए दस्तक को अंतिम रूप से समाप्त कर दिया था। लॉर्ड वेलेजली ने सदर निजामत अदालत का मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित किया था और इसे गवर्नर जनरल तथा उसकी काउंसिल के अंतर्गत किया। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? एक, दोनों, केवल दो, ना तो एक ना तो दो। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ना तो एक ना ही दो। क्यों? क्योंकि कार्नवालिस के टाइम में, याद रखेंगे, कार्नवालिस के टाइम पीरियड में ये हुआ था, ठीक है। पूर्णतया प्रतिबंध जो लगाया गया था कर्मचारियों पर कि आप भारत में अलग से व्यापार नहीं कर सकते हैं, कंपनी है ही व्यापार करने के लिए, आप अपने प्राइवेट आप नहीं कर सकते ये काम। ये काम कौन कार्नवालिस के टाइम पीरियड में हुआ था, तो वेलेजली यहीं पे गलत हो गया ये। दूसरा, सदर निजामत अदालत का, याद रखेंगे, ये भी कार्नवालिस के ही टाइम पीरियड में हुआ था, मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरण किया गया था, तो यहाँ पर भी ये वेलेजली गलत। अगला है, वारेन हेस्टिंग्स द्वारा 1776 में अमीनी कमीशन की नियुक्ति किस उद्देश्य से की गई? अमीन, अमीन क्यों आता है? जमीन के लिए, जमीन अमीन याद रखेंगे, अमीन कमीशन। भारतीय न्याय व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए, भारतीय क्षेत्रों पर शासन के लिए उपयुक्त प्रशासनिक संरचना तैयार करने के लिए, नए उपनिवेश के लिए उपयुक्त न्याय संरचना स्थापित करने की रीति तैयार करने के लिए, या भारतीय कृषि व्यवस्था में संबंध व्यवस्था संबंध व्यवस्थित सूचना एकत्र करने के लिए। तो जमीन याद रखेंगे कृषि, क्या हो जाएगा? भारतीय कृषि व्यवस्था में संबद्ध व्यवस्थित सूचना एकत्र करने के लिए। कब अमीनी कमीशन आपसे ऐसे डेट के माध्यम से पूछा जाएगा तो याद रखेंगे वर्ष आपको याद रखने सत्रह सौ छिहत्तर, वारेन हेस्टिंग्स के टाइम पीरियड में, ठीक है, अमीनी कमीशन। निम्नलिखित महान विभूतियों पर विचार कीजिए। B R Ambedkar, T Prakasam, Madan Mohan Malviya में कौन सा पूना पैक्ट से संबंधित है? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा केवल एक, केवल एक, दो और तीन, एक और तीन, एक दो तीन। आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन, एक और तीन, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। टी प्रकाशम नहीं है, ठीक है। अब दो इंपोर्टेंट, यरवदा जेल में कब अनशन प्रारंभ किए? आमरण अनशन, जब तक मृत्यु ना हो तब तक मैं अनशन करूंगा। ये बात जो है ये 20 सितंबर को गांधी जी भूखा रहना प्रारंभ करते हैं, 20 दिसंबर को, 20 सितंबर को, और मात्र चार दिन बाद ही अंबेडकर साहब को क्या लगता है कि अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग आपस में क्या करते हैं, आपस में हम लोग समझौता कर लेते हैं, अन्यथा भारत में फिर क्या होगा, गांधी जी की मृत्यु हो जाएगी और बवाल बढ़ जाएगा, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। अगला निम्नलिखित में कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? कमल, रेफ्लेसिया, सूर्यमुखी, ग्लोरी लिली। सबसे बड़ा फूल कौन सा है? रेफ्लेसिया, याद रखेंगे कौन सा है? रेफ्लेसिया। और ये किस प्रजाति का सदस्य है? तो रेफ्लेसिया अरवोल्डी, रेफ्लेसिया अरवोल्डी। ये एक मीटर तक होता है। इसका व्यास जो होता है, किसी भी चीज का व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दो गुना होता है, त्रिज्या आर तो टू are होता है, तो ये पूरा एक मीटर तक क्या होता है, इसका व्यास होता है। पूर्ण मूल इसका परजीवी है, ये याद रखेंगे, दूसरे के ऊपर जिंदा रहने वाला परजीवी। जब शरीर में निर्जलीकरण होता है तो पदार्थ जो सामान्य रूप से शरीर से लुप्त हो जाता है। जब आप में डिहाइड्रेशन होता है, डिहाइड्रेशन, ठीक है, तो डिहाइड्रेशन जब होता है शरीर में, अब कुछ स्टूडेंट कमेंट भी करते हैं कि आप सर इंग्लिश में क्यों नहीं देते हैं, तो जो इम्पोर्टेंट होगा, जहाँ पे मुझे ऐसा लगेगा कि आपको हिंदी कि सिर्फ और सिर्फ हिंदी आपको समझ नहीं आएगी, तो वहाँ पे मैं आपको इंग्लिश भी यूज करता हूँ, तो आप थोड़ा सा कोऑपरेट करें, क्योंकि यहाँ पे साथ साथ हिंदी इंग्लिश करने के बाद क्या होता है कि क्वेश्चन आपको भी और मुझे भी दोनों को दिखने में भी समस्या होगी और लिखने में भी समस्या होगी, ठीक है, तो मुझे भी थोड़ा स्पेस चाहिए लिखने को, ठीक है। तो जब शरीर में डिहाइड्रेशन होता है तो पदार्थ जो सामान्य रूप से शरीर से लुप्त हो जाता है, वह कौन सा पदार्थ लुप्त हो जाता है? Sugar, calcium phosphate, sodium chloride, potassium chloride. तो डिहाइड्रेशन में क्या होता है, क्या लुप्त हो जाता है शरीर से? आंसर हो जाएगा sodium chloride, N A एन ए सी एल यानी कि नमक, इस तरह से याद रखेंगे, ठीक है। तो साधारण नमक शरीर से लुप्त हो जाता है जब डिहाइड्रेशन होता है। अगला है पेस मेकर निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? Pace maker, S A nodes. अच्छा, हृदय गति को, हृदय अगर किसी का हार्ट अगर किसी का खराब होता है तो हार्ट को चलाने के लिए धक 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 कंटिन्यू रखने के लिए पेस मेकर मशीन का यूज किया जाता है। और ये पेस मेकर को और भी एक अन्य नाम से जाना जाता है, कौन सा नाम है? ऑप्शन है S A nodes, A A V nodes, His की पोटली, कोर्डे टेंडाइनल। क्या होगा आंसर? एस ए नोड्स, याद रखेंगे, एस ए साउथ अफ्रीका, इस तरह से याद रख सकते हैं, एस ए नोड, ठीक है, एस ए नोड। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो सिनोट्रियल नोड, याद रखेंगे, सिनोट्रियल नोड, सिनोट्रियल नोड, ठीक है। कोशिकाओं का एक समूह है एस ए नोड, ठीक है। सिनोट्री सिनोट्रियल नोड याद रखेंगे, हृदय के दाहिने कक्ष में स्थित होता है, हृदय के दाहिने कक्ष में, ठीक है, राइट राइट साइड होगा, ठीक है। चलिए अगला है लीवर फ्लूक, यकृत कृमि। लीवर में जो कीड़ा लगता है, किस जानवर के यकृत की पित्त नालियों यानी कि बाइल डक्ट्स में पाया जाने वाला एक चपटा कृमि है? घोड़े की, सांप की, गाय की, भेड़ की। तो यकृत यानी कि यकृत यानी लीवर, तो लीवर में याद रखेंगे लीवर लीवर बाइल डक्ट्स किसमें पाया जाता है? तो भेड़ में, यह याद रखेंगे, भेड़ हो, ठीक है, याद रखेंगे, बकरी हो, सुअर हो, ये सब में क्या होता है? लीवर फ्लूक नाम का प्रॉब्लम होता है, ठीक है, कृमि पाया जाता है। चलिए अगला आ जाते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन से युग्म सुमेलित है? अब यहां पे आपको एक चीज याद रखने है, जैसे फ्रांसिस कोलिंस, फ्रांसिस कोलिंस, ये फ्रांसिस कोलिंस मानव जीनोम मानचित्रण से संबंधित हैं, Sergey Brin Google search engine से संबंधित हैं, जिमी वेल्स विकिपीडिया से संबंधित है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा सही है, ठीक है, आपसे क्या पूछा जा रहा है कि इनमें कौन कौन सही है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये तीनों सही है, ठीक है। मानव जीनोम चित, मानचित्रण के लिए, मैपिंग के लिए, मैपिंग के लिए मानव जीनोम मा, मानचित्रण क्या होता है कि मानव का जीन का मानचित्रण किया जाता है। लगभग 99 पॉइंट समथिंग परसेंट जो जीन होता है वो हर व्यक्ति का सेम ही होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत अंतर होता है, तो वो जो थोड़ा बहुत अंतर है वो मानव जीनोम मानचित्रण के माध्यम से पता किया जाता है। तो वो फ्रांसिस कोलिंस याद रखेंगे।
इसके बाद गूगल सर्च इंजन, ये याद रखेंगे, सर्जी ब्रिन, सर्जी ब्रिन, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है। और विकिपीडिया जिमी वेल्स, विकिपीडिया का आविष्कारक कौन है? जिमी वेल्स। तो तीनों सही है, एक, दो और तीन, ठीक है, ये याद रखेंगे। अगला है सामान्यतः बच्चों की आवाज का तारत्व। आपसे क्वेश्चन स्त्रियों की आवाज का तारत्व भी पूछा जा सकता है, बच्चों की आवाज का तारत्व भी पूछा जा सकता है। तो बच्चों की आवाज का तारत्व पुरुषों की तुलना में अधिक होता है, मामूली कम होता है, बहुत कम होता है, जितना पुरुषों का होता है उतना ही होता है बच्चों का भी तारत्व, ठीक है, तारत्व पिच, ठीक है, क्या होगा इसका पिच को, किसका ज्यादा पिच होगा? तो बच्चों का ज्यादा पिच होगा, स्त्रियों का ज्यादा होगा, आवाज का जो पिच है वो ज्यादा होगा, लेकिन पुरुषों का कम होगा, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तारत्व, ठीक है, अब बाकी आप पढ़ेंगे कि तारत्व क्या है। अगला है मनुष्य आर्द्रता व गर्मी से परेशानी अनुभव करता है, इसका कारण क्या है? अधिक पसीना आना, कम पसीना आना, पसीना आर्द्रता के कारण वाष्पित नहीं होता है, आर्द्रता के कारण पसीना नहीं आता है। क्या होगा? परेशानी ज्यादा कब होगा? कि एक तो आर्द्रता है, आर्द्रता के कारण पसीना ही नहीं आ रहा, ठीक है, यानी कि इसका क्या हो जाएगा? पसीना आर्द्रता के कारण वाष्पित नहीं होता है, और वाष्पित नहीं होगा तो आपके शरीर के ऊपर ही रहेगा पसीना, तो आपको क्या होगा? आपको अच्छा फील नहीं होगा, तो ये याद रखेंगे। चलिए, और जब हम पंखा चलाते हैं तो क्या होता है? पसीना जो है वाष्पित हो जाता है और हमें ठंड लगती है। अगला है उत्तेजक कौन सा है? अल्कोहल, सिगरेट, मारिजुआना या अफीम, ठीक है, क्या होगा आंसर? उत्तेजक, ये याद रखेंगे, ये सिगरेट को उत्तेजक माना जाता है। सिगरेट को क्या माना जाता है? उत्तेजक, स्टिमुलेंट। उत्तेजक यानी स्टिमुलेंट कौन है? सिगरेट। धुआं, या देखेंगे सिगरेट का धुआं उत्तेजक यानी स्टिमुलेंट के रूप में कार्य करता है। हालांकि ऑप्शन में आपको है अल्कोहल, मारिजुआना, अफीम, ये सारे क्या है? ये सारे है डिप्रेसेंट यानी कि मन चेतक, यानी कि मन को क्या कर देता है? चेत कर देता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। यानी कि आपको डिप डिप्रेशन में कौन ला देगा? अल्कोहल पीने के कारण, मारिजुआना, अफीम, ये सारे। और सिगरेट क्या करता है? ये उत्तेजक है। अगला है सिलिका जेल से भरी एक थैली गोलियों की, सिलिका जेल से भरी एक छोटी थैली गोलियों के या फिर चूर्ण रूप से औषधि की बोतल, औषधि की बोतलों में अक्सर पाई जाती है, क्योंकि सिलिका जेल क्यों मेडिक जो भी मेडिसिन है वहाँ पे एक छोटा सा आप देखेंगे सिलिका जेल का पैकेट होता है, वो क्या करता है? सिलिका जेल का पैकेट जीवाणुओं को नष्ट करता है, कीटाणुओं और बीजाणुओं को नष्ट करता है, नमी सोखता है, बोतल में उपस्थित सभी गैसों को सोखती है। आंसर क्या होगा? ये सिलिका जेल नमी सोखती है, याद रखेंगे, मॉइस्चर, मॉइस्चर सोखती है। निम्नलिखित में से किस एक क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया जाता है? शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है 2024 में? एक तो ये प्रश्न है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2024 में किसे प्रदान किया गया है, एक तो ये प्रश्न है। और दूसरा किस लिए प्रदान किया जाता है? ऑप्शन है साहित्य, निष्पादन कला, परफॉर्मिंग आर्ट्स, विज्ञान, समाज सेवा। आंसर क्या हो जाएगा? विज्ञान के क्षेत्र में, याद रखेंगे विज्ञान के क्षेत्र में। और याद रखेंगे पूर्वी सोकिया, पूर्वी सेकिया, याद रखेंगे जिसे 2024 का डॉक्टर पूर्वी सेकिया को 2024 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया है। याद रखेंगे साइंस के क्षेत्र में दिया जाता है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। अगला है मधुमक्खी की औसत गति सामान्यतः क्या होती है? हालांकि मैं ये नहीं लिखता हूं क्वेश्चंस के साथ में क्योंकि मुझे जरूरत महसूस नहीं होती है, लेकिन इस क्वेश्चन में जरूरत महसूस हुई थी। ये एमपी पीसीएस, मध्य प्रदेश पीसीएस में पूछा गया 2010 का प्री का प्रश्न है। मधुमक्खी की औसत गति क्या होती है, सामान्यतः क्या होती है? एक किलोमीटर प्रति घंटा, पांच किलोमीटर प्रति घंटा, दस किलोमीटर प्रति घंटा या फिर 16 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 16 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, हालांकि हालांकि यहां ध्यान में देंगे कि यहां पे अगर आप एग्जैक्ट देखेंगे तो 17 से 21 किलोमीटर प्रति घंटा, 21 किलोमीटर प्रति घंटा की इसकी चाल होती है। अब जब ये खाना खा लेती है तो पेट भरा होता है तो स्पीड कम हो जाता है 17 किलोमीटर प्रति घंटा, और जब ये भूखी होती है तो 21 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से उड़ती है। ठीक है, अब आपको ऑप्शन में देखना है कि ये 17 से 21 के मध्य में आप या फिर 15 से 20 के मध्य में आप याद रख सकते हैं, किलोमीटर प्रति घंटा के मध्य आप याद रख सकते हैं, या जो भी दिया हो ऑप्शन में आपका वो सारा सही हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो स्थित है, national bureau of plant genetic resources, यानी कि प्लांट का जेनेटिक रिसोर्सेज का जो राष्ट्रीय स्तर पर जो ब्यूरो है वो कहाँ? हैदराबाद, बेंगलुरु, नई दिल्ली, श्रीनगर। इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। याद रखेंगे राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो कहाँ है? नई दिल्ली में। अगला है, राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है। राष्ट्रीय उद्यानों में इन सीटू संरक्षण द्वारा, एक्स सीटू संरक्षण द्वारा, जीन पूल द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं।
ठीक है, याद रखेंगे कि प्रीवियस ईयर में अगर आप बात करेंगे तो बीपीएससी का जो एग्जाम लिया गया है उसमें इन्वायरमेंट से भी पाँच सात क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आपको मैं प्रयास करूंगा कि इन्हीं सेट्स में कहीं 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 पर आपको जो इम्पोर्टेंट इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस पूछे गए हैं एग्जाम में या जो पूछे जाने की जिसकी संभावना है वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको करवा दूं। हालांकि एक सेट में मैंने दिया है काफ़ी क्वेश्चंस, लेकिन और भी मैं इन्वायरमेंट का क्वेश्चंस बढ़ाऊंगा धीरे धीरे। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है इन सीटू संरक्षण द्वारा, एक्स सीटू संरक्षण द्वारा, जीन पूल द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा अगर राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान है या फिर वन्यजीव अभ्यारण्य है, वन्यजीव अभ्यारण्य है, यहां पर होगा तो क्या होगा, जहां पर पेड़ पौधा जीव जंतु पहले से है और उसे हम बाउंड्री कर चुके हैं, राष्ट्रीय उद्यान उसे मान लिए हैं, तो वो तो इन में आ जाएगा ना, इसके अंदर ही रहेगा इन सीटू, जो वहां पे स्व आवास, जो पहले से उसका अपना आवास है उसी आवास में उसी का संरक्षण है, तो इन सीटू संरक्षण। और उसे अगर निकाल करके कहीं और ले जा करके उसके बाद उसका संरक्षण किया जाएगा तो वो हो जाएगा एक्स सीटू, बाह्य आवास संरक्षण। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, इन सीटू संरक्षण, स्ववासन। ठीक है, ये याद रखेंगे, बाकी हम आप पढ़ेंगे। जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना करने में निहित है? जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के पारंपरिक जीवन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? मनुष्य के लिए सिंपल सा क्वेश्चन है, मनुष्य के लिए इनमें से जैव विविधता भी बरकरार रहे, हमारा जीवन भी अच्छे से चले, इन सब के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होना चाहिए? जीव मंडल नीचे यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, उसके बाद वानस्पतिक उद्यान, राष्ट्रीय उपवन वन्यजीव अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वन्य जीव मंडल नीचे यानी कि रिजर्व, याद रखेंगे, जीव मंडल नीचे यानी कि रिजर्व, याद रखेंगे। ठीक है, अब जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र क्या होता है? जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र क्या होगा? क्या होगा इसका आप यहाँ पे आप अच्छे से देख पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जीव जंतु है, अब एक जंगल है, आप इसे एक प्रकार से जंगल मान ले। यहाँ पे बीच में जंगल है, जहाँ पर जंगल में पशु है, पेड़ पौधा है, सारा कुछ है, ये कोर है, ये सेंटर हिस्सा है। ठीक है, इसमें तो कोई यहाँ पे एक ही साइन दिया हुआ है, ये साइन किसका है? एजुकेशन का। अगर एजुकेशन पर्पस से आप जाना चाहेंगे तो आप जा सकते हैं। जब अगर आप फिर बफर वाला एरिया आता है, बफर में आप क्या क्या कर सकते हैं? टूरिज्म के लिए भी जा सकते हैं, उसके बाद ह्यूमन रहने के लिए भी जा सकते हैं, सरकार चाहे तो आपको मॉनिटरिंग के लिए भेज सकती है, ये सारे काम आप कर सकते हैं। रिसर्च करने के लिए भी जा सकते हैं।
और बायोडायवर्सिटी कहाँ है? तो कोर में है। बायोडायवर्सिटी कहाँ है? बायोडायवर्सिटी कोर में है, ये ध्यान में रखेंगे। और बफर और ट्रांजिशन में आप रह सकते हैं, खोज कर सकते हैं, पढ़ पढ़ने के पर्पज से जा सकते हैं, तो आप जा सकते हैं। तो ये जो है ये ये मनुष्य के लिए याद रखेंगे, मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति है। क्या कर देना? जीव मंडल नीचे, यानी कि जीव मंडल रिजर्व बना देना, ठीक है। चलिए, एक जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र में मानव भी व्यवस्था का अभिन्न अंग होता है, यानी कि मानव भी रहता है पक्षी के साथ साथ, पशु पक्षी के साथ साथ, पेड़ पौधा के साथ साथ, क्योंकि उनका अपना है एरिया, उनका अपना एरिया है ये कोर, इसके साथ साथ और भी एक्स्ट्रा जो भी जगह है वहां पे मनुष्य। अगला है, निम्न में से कौन सा एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? सागरीय प्रदूषण, सागरों में सागरों की लवणता में वृद्धि, सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि, रोगों एवं महामारियों का फैलना। प्रवाल विरंजन यानी कि प्रवाल भित्ति आप लोग पढ़े होंगे, समुद्र के अंदर प्रवाल भित्तियां होती है, ठीक है, कोरल रीफ्स होते हैं। कोरल रीफ्स क्यों टूट रहे हैं, क्यों उसका विरंजन हो रहा है, क्यों वो गल रहा है, हट रहा है, एक दूसरे से छूट छूट करके अलग हो रहा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि। क्या है? टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, वो एक दूसरे से अलग होगा। निश्चेतक के रूप में प्रयोग हो सकने वाला पदार्थ है chloroform, nitrous oxide, helium, carbon dioxide. निम्नलिखित में से चुने। तो निश्चेतक के रूप में किसका किसका यूज कर सकते हैं? क्लोरोफॉर्म का और नाइट्रस ऑक्साइड का, दोनों का यूज कर सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगा, हीलियम नहीं होगा, ठीक है। क्लोरोफॉर्म और नाइट्रस ऑक्साइड, हालांकि नाइट्रस ऑक्साइड की मात्रा बढ़ा बढ़ाने के बाद, ठीक है, अधिक मात्रा में अगर हम नाइट्रस ऑक्साइड सूंघते हैं तो होती है, ठीक है। अब आपसे पूछा जाएगा कि क्लोरोफॉर्म का आविष्कार किसने किया है? तो जेम्स सैम्पसन, जेम्स सैम्पसन पूछा हुआ प्रश्न, ठीक है। तो एक और भी याद रखेंगे। और सबसे पहले निश्चेतक का प्रयोग किसने किया था? किसी को बेहोश करने का सबसे पहला प्रयोग किसने किया था? तो यही व्यक्ति हैं, विलियम मोर्टन। मोर्टन, मोर याद रखेंगे, मरना याद रखेंगे, बेहोश करना, मरना याद रखेंगे, विलियम मोर्टन। अगला है यूरिया है। यूरिया क्या है? एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है, एक नाइट्रोजन युक्त अकार्बनिक यौगिक है, एक पादप हार्मोन है या एक ऊर्जा शोषी पदार्थ है। यूरिया क्या है? इसका आंसर हो जाएगा एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है। यूरिया में क्या है? कार्बन, इसीलिए याद रखेंगे कार्बनिक यौगिक है, कंपाउंड है, ठीक है। आप इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ लें।
रोडोप्सिन पाया जाता है त्वचा, दिमाग, यकृत, आंख। रोडोप्सिन याद रखेंगे, ये रड कहाँ पाया जाएगा? रोडोप्सिन ये पाया जाएगा आंख में। कहाँ पे? तो आंख में, याद रखेंगे। ये एक वर्णक है। क्या है? एक वर्णक है, कलर देखने वाला है, जो आंख में पाया जाता है। रेटिनिन अथवा विटामिन ए और ऑप्सिन प्रोटीन से ये बना होता है, ये वर्णक रोडोप्सिन, ठीक है। आंख का जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो वहां पे रेडोप्सिन देखने को मिलता है। मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है। मानव शरीर में विटामिन ए किस रूप, कहाँ पे संचित होता है? यकृत, तिल्ली, आमाशय, उदर। तो आंसर हो जाएगा लीवर में। किसमें? लीवर में विटामिन ए संचित रहता है, ठीक है। और विटामिन वसा में विलय है और वसा में विलय है, तो ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे, विटामिन ए वसा में विलय है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि पानी में विलय कौन सा है, तो विटामिन सी, पानी में विलय विटामिन सी, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। और वसा में विटामिन ए, ये दो बार बार पूछे गए, ठीक है। अगला है मानव मस्तिष्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मस्तिष्क हृदय गति को नियंत्रित रखने के लिए उत्तरदायी है, यह शरीर के संतुलन के लिए उत्तरदायी है। नीचे दिए गए सही उत्तर चुने। ब्रेन जो होता है वो ब्रेन क्या करता है? हृदय गति को नियंत्रित करता है, शरीर के संतुल शरीर को संतुलित रखता है। क्या होगा आंसर? दोनों होगा। कहीं ना कहीं हृदय गति को भी अनैच्छिक पेशियां जो होती है वो कंट्रोल करती है ब्रेन के माध्यम से, ठीक है। कुछ ऐच्छिक पेशियां हैं जो हम जो चाहेंगे उसके माध्यम से वो काम करेगी, कुछ अनैच्छिक है तो हम हमारा ब्रेन उसको रेगुलेट करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे, कंट्रोल करेगा हृदय गति को, याद रखेंगे, दोनों सही होगा, ठीक है। ऐच्छिक और अनैच्छिक ये दोनों ध्यान में रखेंगे। अब इसका एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है, ये अवश्य पढ़ें आप। अगला है मनुष्य में मांसपेशियों में थकावट किसके जमा हो जाने के कारण आती है? थकावट क्यों आती है मांसपेशियों में? कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाती है इसलिए, लैक्टिक अम्ल जमा हो जाती है उसलिए, या फिर लोपिक अम्ल के कारण, ठीक है, या फिर ट्राइग्लिसराइड्स के कारण। मनुष्य में मांसपेशी में थकावट किसके जमा होने के कारण होती है? तो लैक्टिक अम्ल के जमा होने के कारण, ये ध्यान में रखेंगे, किसके कारण? लैक्टिक अम्ल के जमा हो जाने के कारण, ठीक है। अब यही लैक्टिक अम्ल आगे ऑक्सीकृत होकर के क्या बन जाती है? पायरुविक अम्ल। लैक्टिक अम्ल के साथ में ऑक्सीजन मिलती है तो ये क्या बनती है? पायरुविक अम्ल। तो अगर पायरुविक अम्ल नहीं है ऑप्शन में तो लैक्टिक अम्ल। अगला है, अब आपको कुछ लैक्टिक अम्ल के बारे में दिया हुआ है, वो भी आप पढ़ेंगे।
गर्मी के मौसम में एक पंखा आराम का बोध कराता है। क्यों पंखा अच्छा लगता है व्यक्तियों को? पंखा ठंडी हवा देता है, इसलिए। हमारा शरीर अधिक गर्मी का हवा में विकिरण करता है, हवा में चालकता कंडक्टिविटी में वृद्धि होती है, हमारा पसीना अधिक गति से वाष्पित होता है। क्या होगा? हमारा पसीना अधिक गति से वाष्पित। अगला है शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई अप्रभावित रहती है, बढ़ती है, घटती है, अव्यवस्थित होती है। क्या होगा? शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई क्या होगी? ये भी बढ़ेगी, ये भी थोड़ी थोड़ी बढ़ेगी, ठीक है। तो लंबाई के साथ साथ चौड़ाई में भी अत्यल्प मतलब बहुत कम मात्रा में वृद्धि होगी, वृद्धि लेकिन होगी। इसे उष्मीय प्रसार का गुण कहा जाता है। अगला है क्षितिज के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्ताकार दिखाई देने का कारण क्या है? अपवर्तन, व्यतिकरण घटना, प्रकाशकीय भ्रम, उनकी वास्तविक आकृति। क्या होगा आंसर? अपवर्तन। सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घ वृत्ताकार दिखाई देने का कारण क्या है? अपवर्तन, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। अब एक्सप्लेनेशन पढ़ें आप। अगला है दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब निम्नलिखित पर बनता है। दूर दृष्टि दोष में रेटिना, रेटिना के पीछे, रेटिना के आगे, अंध बिंदु पर। तो क्या होगा? रेटिना के पीछे, याद रखेंगे। क्या होगा दूर दृष्टि दोष में? अब यहाँ पे दूर तो लिखा है और दृष्टि दोष भी है, लेकिन ये दृष्टि दोष दूर के वस्तुओं को देखने में नहीं बल्कि नजदीक के वस्तु को देखने में प्रॉब्लम करेगा। नियर जो भी होगा, नजदीक में जो होगा, वो दूर दृष्टि दोष के कारण नजदीक नहीं दिखाई देता है। निकट दृष्टि दोष के कारण दूर नहीं दिखाई देता है। जस्ट रिवर्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। उत्तल लेंस का यूज किया जाएगा। रेटिना के पीछे जो है, रेटिना के पीछे याद रखेंगे इमेज का फॉर्मेशन होगा, पीछे बनेगा इमेज, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। अगला है निम्नलिखित अम्लों में से किसको बेकिंग पाउडर के निर्माण में उपयोग करते हैं? बेकिंग पाउडर के निर्माण में ऑक्जेलिक, टार्टरिक, लैक्टिक, बेंजोइक। क्या होगा आंसर? टार्टरिक अम्ल, याद रखेंगे। क्या होगा? टार्टरिक अम्ल। बेकिंग पाउडर के निर्माण में टार्टरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी में होता है। बेंजोइक अम्ल का प्रयोग खाद्य परिरक्षण यानी कि फूड को प्रिजर्व करने के लिए। लैक्टिक एसिड का उपयोग दूध खट्टे पदार्थ बनाने में होता है, दूध के खट्टे पदार्थ में लैक्टिक एसिड। अगला निम्नलिखित में से कौन फलों को पकाने में बढ़ावा देता है? Carbon dioxide, nitrogen, sulphur dioxide, ethylene. क्या होगा आंसर? एथिलीन। क्या होगा? एथिलीन, ठीक है। पहले कैल्शियम कार्बाइड से हम लोग क्या करते थे, फलों को पकाते थे, लेकिन उसमें क्या होता है, आर्सेनिक और फास्फोरस, जो क्या होता है इंसान को प्रॉब्लम, इंसान के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसीलिए आर्सेनिक और फास्फोरस को इग्नोर करने के लिए एथिलीन को ही सरकार बढ़ावा देती है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है।
कोयले की खानों में विस्फोट, कोयले की खानों में विस्फोट के लिए जिस गैस को मुख्य कारण समझा जाता है, कोयले की खान में क्यों विस्फोट हो जाता है? ऑप्शन है hydrogen, nitrogen, methane, acetylene. Answer क्या हो जाएगा? मीथेन। याद रखेंगे कौन सा? मीथेन के कारण ब्लास्ट हो जाता है। ठीक है, ये मीथेन कैसी गैस है? रंगहीन है, गंधहीन है, विस्फोटक गैस है। अगला है निम्नलिखित में से ऊर्जा का कौन स्रोत व्यावसायिक स्रोत नहीं है? ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत, ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, यानी कि किस ऊर्जा का बेचा खरीदा नहीं जाता है, किस ऊर्जा से, किस ऊर्जा से जो बिजली आती है उसका खरीद बिक्री नहीं होता है। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, परमाणु ऊर्जा, बायोगैस। आंसर क्या हो जाएगा? बायोगैस। याद रखेंगे कौन सा? बायोगैस। ठीक है, चलिए एक और भी याद रखेंगे, राष्ट्रीय बायोगैस परियोजना कब बनाई गई थी? तो इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड में उन्नीस सौ इक्यासी बेरासी में। अगला है, भारी वाहन में डीजल का उपयोग इसलिए किया जाता है, भारी वाहन में डीजल का उपयोग क्यों किया जाता है? अधिक माइलेज और इंजन की सुरक्षा के लिए, कम खर्च और ईंधन की बचत के लिए, उच्च क्षमता और आर्थिक बचत के लिए, पेट्रोल की अपेक्षा सस्ता होने के कारण। क्या होगा? अच्छा, आर्थिक बचत यानी सस्ता तो होगा ही डीजल, ये तो नॉर्मल बात है, उच्च क्षमता भी है, भारी मशीनों को भी चला सकता है। ठीक है, अगला है महिला एशिया कप 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? महिला एशिया कप 2024 भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश। आंसर हो जाएगा श्रीलंका में। महिला एशिया कप 2024 श्रीलंका में, महिला एशिया कप 2024 श्रीलंका में। ठीक है, अगला है एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Bharat, Japan, Malaysia, Australia. Answer क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। याद रखेंगे एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया, ये भी ध्यान में रखेंगे। अगला है, हाल ही में किस देश ने इजरायली पासपोर्ट धारकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है? मालदीव, भारत, नेपाल, भूटान। आंसर क्या हो जाएगा? मालदीव। याद रखेंगे कौन सा? मालदीव। अगला है, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस, national anti terrorist anti terrorism day कब मनाया जाता है? 19 मई, 20 मई, 21 मई या 22 मई? आंसर हो जाएगा 21 मई को। याद रखेंगे कब? 21 मई को। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में 21 मई के दिन ही क्या हुई थी? हमारे प्रधानमंत्री, जो पूर्व प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, उनकी हत्या कर दी गई थी। अगला है, नासा भारत के किस आईआईटी के साथ मिलकर मल्टी ड्रग प्रतिरोधी रोगजनों पर शोध कर रहा है? नासा।
N A S S ये कहाँ? अमेरिका यूएसए की ये स्पेस एजेंसी है। और ये मिलकर के किस आईआईटी के साथ मिलकर के, किस आईआईटी के साथ मिलकर के मल्टी ड्रग प्रतिरोधी रोग जनकों पर शोध कर रहा है? क्या होगा? आईआईटी दिल्ली, मद्रास, वाराणसी या मुंबई? इसका आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास, याद रखेंगे। कौन सा? आईआईटी मद्रास, ठीक है। चलिए, जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? France, Japan, Canada, Italy. G seven कहाँ किया गया है? अब ऐसा हो सकता है कहाँ किया गया है इस बार, तो 2024 में कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इटली में, याद रखेंगे। कहाँ पे? इटली में, ठीक है। चलिए अगला, दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल पर भारतीय रेलवे ने पहला ट्रायल रन पूरा किया, यह किस नदी पर है? झेलम, चिनाब, सिंधु, सतलज। सबसे ऊंचा रेलवे पुल जहां पर भारतीय रेल ने ट्रायल पूरा किया है, ये किस नदी पर है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चिनाब नदी पर, याद रखेंगे। धनुष आकार में बना हुआ ये पुल है। चलिए अब तीन, इसके ऊपर तीन सौ उनसठ मीटर लगभग 109 फीट ऊपर बनाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। इसका अगर पूछा जाएगा तो आपको ये याद रखना है, 109 फीट। <laughs> चलिए अगला क्वेश्चन है, एक्सरसाइज रेड फ्लैग 2024 का दूसरा संस्करण यूएसए में कहाँ आयोजित किया गया? रेड फ्लैग 2024 का दूसरा संस्करण यानी red flag Nellis air force base Nevada में, एइलसन एयरफोर्स बेस अलास्का में, लुके एयरफोर्स बेस एरिजोना में, या इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? एइलसन एयरफोर्स बेस अलास्का में, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। अगला है, जीमैक्स अभ्यास का कौन सा संस्करण साल 2024 में आयोजित किया जा रहा है? जीमैक्स छठा, सातवां, आठवां, नौवां। जीमैक्स ये जापान इंडिया मेरीटाइम एक्सरसाइज है, ये जापान इंडिया मेरीटाइम एक्सरसाइज है। इसका कौन सा है? तो आठवां है, ये याद रखेंगे। कौन सा है? आठवां। अगला है, दक्षिण अफ्रीकी सांसद द्वारा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में किसे पुनः निर्वाचित किया गया? Julius Malema, Jacob Zuma, Cyril Ramaphosa, Thabo Mbeki. दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति फिर से कौन बने हैं? सिरिल रामफोसा। कौन है? सिरिल रामफोसा। अगला, हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किस सेवा का उद्घाटन किया? प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा पर एमपी एक्सप्रेस ट्रेन सेवा, पीएम राज्य बस सेवा, एमपी रिवर क्रूज सेवा। आंसर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री श्री पर्यटन योजना हवाई सेवा, प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा, PM Shri tourism air service, ठीक है। चलिए गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य हाल ही में चर्चा रहा है, यह किस राज्य में स्थित है? गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, बिहार। आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश में। ठीक है, चलिए गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य को साल 1974 में अधिसूचित किया गया था, जो राजस्थान की सीमा पर स्थित है। और है किसमें? मध्य प्रदेश और राजस्थान के सीमा पर है, लेकिन है एग्जैक्ट मध्य प्रदेश में। बिनसर वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगल की आग को नियंत्रित करने के लिए एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर किसने तैनात किया? बिनसर वन्यजीव अभ्यारण्य में एनडीआरएफ, भारतीय सेना, भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना। आंसर हो जाएगा भारतीय वायुसेना, M I seventeen helicopter. Binsar वन्यजीव अभ्यारण्य आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? बिनसर वन वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तराखंड में, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कृषि सखी सर्टिफिकेशन कार्यक्रम के लिए कौन से दो मंत्रालयों ने एक एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किया? कृषि सखी सर्टिफिकेशन कार्यक्रम, कृषि सखी, सखी याद रखना, ठीक है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय और ग्रामीण विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय और गृह मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय और श्रम मंत्रालय। तो कृषि सखी सर्टिफिकेशन जो कार्यक्रम है ये कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय और ग्रामीण विकास मंत्रालय दोनों ने साथ मिलकर के एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। चलिए ये ध्यान में रखेंगे। चलिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया? गोरखपुर जिला सहकारी बैंक, पूर्वांचल सहकारी बैंक, मेरठ जिला सहकारी बैंक, कानपुर जिला सहकारी बैंक। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा पूर्वांचल सहकारी बैंक का। टी ट्वेंटी विश्व कप में एक मैच में चारों ओवर मेडन फेंकने वाले पहले गेंदबाज कौन है? एक तो टी ट्वेंटी मैच में एक एक जो गेंदबाज है वो मैक्सिमम चार ओवर कर सकते हैं, और चारों के चारों ओवर में उन्होंने क्या किया है? मेडन ओवर निकाला है। मेडन ओवर मतलब क्या है? बिना किसी रन का, बिना कोई रन दिए, बिना कोई रन दिए चारों ओवर इन्होंने क्या किया? बिना कोई रन दिए चारों ओवर इन्होंने मेडन निकाला। ये कौन सा है? जसप्रीत बुमराह, शाहीन शाह अफरीदी, Lockie Ferguson, Trent Boult. Answer क्या होगा? लॉकी फर्ग्यूसन कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के हैं, ये याद रखेंगे। कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के, ठीक है। और पापुआ न्यू गिनी के खिलाफ ये चार ओवर मेडन फेंके थे। पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी कौन सा देश करेगा? बहुराष्ट्रीय, बहुत सारे राष्ट्र इसमें हिस्सा लेंगे, हवाई अभ्यास है, ठीक है। तरंग शक्ति, इसका मेजबानी भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, कौन सा देश करेगा? भारत, याद रखेंगे। कौन सा है? तरंग शक्ति, तरंग तिरंगा याद रख सकते हैं।
हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? एक सौ छप्पन, छियासठ, छिहत्तर, एक सौ छियासी। क्या होगा आंसर? एक सौ छिहत्तर। याद रखेंगे एक सौ छिहत्तर। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत का रैंक क्या है? एक सौ छिहत्तर। विदेश मंत्रालय ने किस बैंक के साथ ई माइग्रेट के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? ई माइग्रेट याद रखेंगे 2014 में, ठीक है, आपको आगे फिर बात करते हैं, ई माइग्रेट याद रखेंगे, ठीक है। PNB, SBI, Yes bank, Axis bank, क्या होगा? एसबीआई। तो विदेश मंत्रालय ने ई माइग्रेट माइग्रेट ई माइग्रेट के लिए एसबीआई के साथ ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है। ई माइग्रेट पोर्टल आपसे पूछा जाएगा कि ये कब लॉन्च किया गया था, तो 2014 में, ठीक है। प्रवासी भारतीय श्रमिकों से जुड़ा हुआ है ये माइग्रेशन, आप जानते होंगे। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 का थीम क्या है? करे योग रहे निरोग, स्वयं और समाज के लिए योग, यु, योग में युवा योगदान, समाज के लिए योग। आंसर क्या होगा? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 का थीम स्वयं और समाज के लिए योग, स्वयं और समाज के लिए योग। अगला है पावो नुर्मी गेम्स 2024 एथलेटिक्स मीट में पुरुषों के जेवलिन इवेंट में किसने स्वर्ण पदक जीता? पावो नुर्मी गेम्स 2024 एथलेटिक्स मीट में पुरुषों के जेवलिन इवेंट में किसने स्वर्ण पदक जीता? जेवलिन मतलब भाला, ठीक है, भाला फेंक। नीरज चोपड़ा का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, उसी तरह से भाला फेंकने में किसने जीता? Julian Weber, Neeraj Chopra, Anderson Peters, Vikrant Malik. Answer क्या हो जाएगा? नीरज चोपड़ा, ठीक है। यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन भी पढ़ेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में नालंदा विश्वविद्यालय परिषद का उद्घाटन किया? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। आंसर हो जाएगा बिहार, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे राजगीर में, बिहार के राजगीर में सत्रह देशों के मिशन प्रमुख हिस्सा लिए हैं। नेट जीरो हरित परिसर है, यहाँ पे चालीस कक्षाओं वाले दो शैक्षणिक खंड है, चालीस कक्षा वाला। और इस अवसर पर रा, राजेंद्र अर्लेकर जो राज्यपाल, माननीय राज्यपाल महोदय हैं बिहार के, वो नीतीश कुमार दोनों मौजूद थे। अगला है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वाधावन बंदरगाह को मंजूरी दे दी। वाधावन पोर्ट, वाधावन पोर्ट कहाँ स्थित है, किस राज्य में? गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र में। वाधावन पोर्ट महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। और ये एक ग्रीन फील्ड पोर्ट होगा, यानी कि यहाँ पर पहले कुछ कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, नए सिरे से बनाया जाएगा ग्रीन, नहीं तो क्या होता, ठीक है, चलिए, नहीं तो ब्राउन फील्ड होता। क्या होता? ब्राउन फील्ड, जहां पहले से कुछ था उसके बाद उसमें को बनाया गया, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी नहीं था, नए सिरे से स्टार्ट किया गया बंदरगाह बनाना, वाधावन बंदरगाह महाराष्ट्र में, याद रखेंगे। ब्रिक्स गेम्स 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? भारत, रूस, चीन, दक्षिण अफ्रीका। ब्रिक्स गेम 2024 का हो जाएगा रूस में। कहाँ पे ब्रिक्स गेम 2024? रूस के कजान में।
भारत सरकार ने स्वास्थ्य क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए किसके साथ एक समझौता, ऋण समझौता किया है? किसके साथ ऋण समझौता किया? वर्ल्ड बैंक, एशियाई विकास बैंक, न्यू डेवलपमेंट बैंक, इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या हो जाएगा? एशियाई विकास बैंक। क्या हो जाएगा? एडीबी के साथ। स्वास्थ्य क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ समझौता किया है भारत सरकार। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी, बोलीविया की राजधानी लापाज, इथोपिया की लुसाका, यूक्रेन की कीव। इसका आंसर क्या हो जाएगा? फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी, ये सही है। आपसे पूछा जा रहा है नहीं है कौन सा सुमेलित। बोलीविया की राजधानी लापाज, ये भी सही है। इथोपिया की राजधानी लुसाका, ये गलत है। यूक्रेन की राजधानी कीव, ये भी सही है। इथोपिया की राजधानी क्या होगा? अदिस अबाबा। क्या होगा? अदिस अबाबा, अदिस अबाबा। निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि, क्षेत्रफल की यानी कि भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश? यहां से ध्यान से पढ़ेंगे। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सीमा रहित, जिसकी सीमा नहीं है, सबसे बड़ा देश है New Zealand, Japan, Philippines, Cuba. Answer ये प्रीवियस ईयर का ही प्रश्न है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जापान। याद रखेंगे कौन सा हो जाएगा? जापान। ठीक है, यहाँ पे पूरा पढ़ेंगे एक्सप्लेनेशन आप। जापान पूर्वी चीन सागर से लेकर ओखोत्स्क सागर तक फैला हुआ है ये वो, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है आप इसको एक बार अवश्य पढ़ेंगे, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है जापान के बारे में। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? नवीकरणीय, जिसे फिर से नया किया जा सके, कोयला, पेट्रोल, नाभिकीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा। इसमें यूरेनियम लगता है, यूरेनियम लगता है, जिस दिन समाप्त होगा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र बंद, पेट्रोल जिस दिन खत्म होगा बंद, कोयला बंद, लेकिन सूर्य कभी बंद नहीं होगा। ठीक है, चलिए, तो नवीकरणीय ऊर्जा क्या है और नवीकरणीय ऊर्जा उसके उदाहरण यहाँ पे आपको दिए हुए हैं। अगला है दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती है? दक्षिण भारत की नदियां, दक्षिण भारतीय नदियां जो भी है, जो भी है वो कैसा प्रवाह तंत्र रखती है? अरीय, वृक्षनुमा, खंडित, जालीदार। तो आप यहाँ अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इस प्रकार से वृक्ष के तरह से, वृक्ष के तरह से डेल्टा बनाती है। तो क्या हो जाएगा? वृक्षनुमा। क्या होगा? वृक्षनुमा। हिमालय पर्वत श्रेणियां निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? हिमालय पर्वत श्रेणियां उत्तराखंड, सिक्किम, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। याद रखेंगे उत्तर प्रदेश जब से उत्तराखंड अलग हो गया, उत्तर प्रदेश में अब कोई भी हिमालय का अवशेष नहीं है। कोडाई कनाल किस पहाड़ी में स्थित है? अनामलाई, बूंदी, पालनी, अमरकंटक। कोडाई कनाल याद रखेंगे ये घूमने वाला टूरिज्म स्थल है। कौन कहाँ पे है? पालनी पहाड़ी में। कहाँ पे? पहाड़ों का राजकुमार, पहाड़ों की राजकुमारी, सॉरी पहाड़ों की राजकुमारी पालनी पहाड़ियों में ये क्या है? कड़ाई कनाल हिल।
हिल स्टेशन, ठीक है, पहाड़ों की राजकुमारी कोडाईकनाल हिल स्टेशन कब स्थापित की गई थी? 1845 में स्थापित की गई थी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? धारवाड़ वाला मुंगेर, जमुई, रोहतास, नवादा। आंसर क्या होगा? रोहतास। ये है बिंध वाला, किसका है? बिंदिया वाला, ठीक है, बिंधी वाला है। बिंद वाला कौन सा है? रोहतास। और धारवाड़ वाला मुंगेर, जमुई, नवादा, राजगीर, बिहार शरीफ, बोधगया, ये सब है धारवाड़ में। और इसमें कैमूर और रोहतास है, बिंद में कैमूर और रोहतास। दक्कन ट्रैप पठार का गठन किस काल में हुआ था? टर्सरी, क्रिटेशियस काल, पर्मियन, ट्राइसिक। तो दक्कन पठार, दक्कन पठार, ठीक है, यहाँ पे दक्कन पठार है। और ये जो दक्कन पठार है इसका गठन क्रिटेशियस काल में हुआ था। किस काल में? क्रिटेशियस काल में, ठीक है। अगला है मणिपुर पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन। इम्फाल मणिपुर की राजधानी इम्फाल, इम्फाल में बेसिन, बेसिन जहां आप लोग नल धोते होंगे वहां इस प्रकार से एक बेसिन बना होता है, ठीक है। यानी कि पानी का अधिकतम जहां तक पानी जा सकता है, पानी अधिकतम जहां तक जा सकता है वही क्या है? वही एरिया बेसिन है, ठीक है। तो वही एरिया बेसिन है। मैक्सिमम एक नदी है, इसकी पानी मैक्सिमम इधर और इधर कहाँ तक जा सकती है? यहाँ तक जा सकती है। तो ये क्या है? एक प्रकार से बेसिन है। तो ये जो इम्फाल बेसिन है ये एक सुंदर उदाहरण है किसका? सरोवरीय मैदान का, हिमनदीय मैदान का, लोयस मैदान का, जलोढ़ मैदान का। आंसर हो जाएगा सरोवरीय, तालाब वाला मैदान का, सरोवरीय मैदान का, ठीक है। एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। लोकटक इसी में स्थित है, लोकटक सबसे प्रसिद्ध झील। अगला है कश्मीर घाटी कहाँ स्थित है? कश्मीर घाटी कांगड़ा और धौलाधर पर्वत श्रेणी के मध्य, पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणी के मध्य, महाभारत और धौलाधर पर्वत श्रेणी के मध्य, पीर पंजाल और महाभारत पर्वत श्रेणी के मध्य। क्या हो जाएगा? कश्मीर घाटी, नाम काफी न्यूज में रहता है कश्मीर। कश्मीर घाटी कहाँ स्थित है? तो आंसर क्या हो जाएगा? पीर पंजाल और पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य। हिमाद्री यानी कि ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय को क्या बोला जाता है? ग्रेट हिमालय को महान हिमालय और पीर पंजाल के मध्य, ठीक है। चलिए, भारत की संसद को कानून निर्माण की शक्ति निम्नलिखित के लिए प्राप्त है। भारत की संसद, संसद जो कानून बनाती है वो पूरे भारत के लिए, भारत के संघ के लिए बनाएगी, भारत का प्रदेश उपप्रदेश के लिए बनाएगी, विश्व में कहीं भी रहने वाले भारतीय नागरिक एवं उनकी संपत्ति के लिए बनाएगी। सही बताना है आपको, क्या होगा? सभी के लिए बनाएगी। विश्व में कहीं भी रहने रहने वाले भारतीय होंगे उनके उनके संपत्ति के लिए बना सकती है, और भारत के अंदर संघ प्रदेश ये सब में तो बना ही सकती है। तो एक दो तीन। अगला इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ लेंगे आप लोग। अगला है निम्न वाक्यों का अध्ययन कीजिए। मंत्री मिनिस्टर नीति बनाते हैं और लोक सेवक उनका क्रियान्वयन इंप्लीमेंट करते हैं उसको, ठीक है।
संसदीय प्रणाली में मंत्रियों का उत्तरदायित्व का सिद्धांत कार्य करता है, ये बात सत्य है। कौन सा? कथन और कारण दोनों सही है और कथन कारण का सही स्पष्टीकरण है। कथन और कारण दोनों सही है किंतु कथन कारण का सही स्पष्टीकरण नहीं है। कथन सही है पर कारण गलत है, कथन गलत है पर कारण सही है। क्या होगा? कथन और कारण दोनों सही है और कथन कारण का सही स्पष्टीकरण है। मंत्री, ठीक है। अब देखिए, कोई भी व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना, लेकिन वो मंत्री नहीं बना, वो केवल अभी सदन में है, केवल अभी सदन में है। और अगर वो मंत्री बनता है तो वो क्या करता है? वो नीति बना सकता है, और नीति बनाएगा तो फॉलो कौन करेगा? जो भी आईएएस, आईपीएस, लोक सेवक जो भी हैं वो इसे फॉलो करवाएंगे, ठीक है, क्रियान्वयन करेंगे, ठीक है। और उत्तरदायित्व का सिद्धांत भी कार्य करता है, ठीक है, उत्तरदायित्व का सिद्धांत भी कार्य करता है। एक मंत्री का उत्तरदायित्व भी समूची मंत्री परिषद का उत्तरदायित्व होता है, ठीक है। <coughs> चलिए अगला, निम्नलिखित में से किस दशक में भारत में संघ संसदात्मक संसदात्मक व्यवस्था केंद्रीयता से संघवाद की ओर खिसकी? पहले केंद्र मजबूत होता था, राज्य कमजोर होते थे इंदिरा गांधी के टाइम तक। उसके बाद क्या हुआ? राज्यों में मजबूत, <coughs> राज्य में अधिक राज्य, अधिक राज्यों में क्या हुआ? गैर कांग्रेसी सरकार आया तो 1980 के दशक में, कब? 1980 के दशक में केंद्र कमजोर हुआ और संघवाद की ओर खिसका, यानी कि ग्रुप ऑफ स्टेट्स। चलिए <clears throat> उन्नीस सौ अस्सी के दशक में कांग्रेस का केंद्रीय प्रशासन कमजोर पड़ा, जिससे राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारों का गठन हुआ। सरकारी आयोग, सरकारिया आयोग का गठन कब होता है? 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को। यही संघवाद को मजबूत करने के लिए सरकारी आयोग आयोग का गठन कब होता है? ये बार बार पूछा हुआ है, 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को। उन्नीस सौ तिरासी किस दशक में आता है? उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। अगला है भू राजस्व संविधान में उल्लेखित किस कर की श्रेणी में आता है? भू राजस्व कर, कर जो पूरी तरह से केंद्र के दायरे में आते हैं, कर जो पूरी तरह से राज्य के दायरे में आते हैं, वह कर जो केंद्र द्वारा लगाया जाता है किंतु राज्यों द्वारा संग्रहित एवं विनियोजित किया जाता है, वह कर जो केंद्र द्वारा लगाया जाता है, इकट्ठा किया जाता है तथा लेकिन राज्यों को सौंप दिया जाता है। भू राजस्व कर जो पूरी तरह से राज्य के दायरे में आता है, क्या होगा? जो राज्य के दायरे में, राज्य के द्वारा ही उद्गृहित किया जाएगा, उगाही किया जाएगा, संग्रहित कलेक्ट किया जाएगा और उपभोग यूज किया जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन एक सरकारिया आयोग की संस्तुति में सम्मिलित नहीं है? सरकारिया आयोग आपको बताए थे 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को सरकारिया आयोग का गठन हुआ था। उसमें क्या नहीं है, किस बात उसमें नहीं बताया गया है, क्या रिपोर्ट में नहीं आया? सक्रिय राजनीतिज्ञों को राज्यपाल ना नियुक्त किया जाए, जो एक्टिव पॉलिटिशियन है उसको राज्यपाल ना बनाया जाए, ये बात था, ये बात था। आपसे पूछा क्या जा रहा है, नहीं था कौन सा, तो ये तो था। जब राज्य सरकारों द्वारा दिए गए पैनल से राज्यपाल का चुनाव किया जाएगा, राज्य सरकार बोलेंगे कि दस व्यक्ति हैं, इनमें से आप किन्हीं एक किन्हीं एक व्यक्ति को हमारे राज्य का राज्यपाल आप बना दे, इससे क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट से हम लोग बच जाएंगे, केंद्र और राज्य के मध्य कोई भी विवाद नहीं होगा। अगर राज्य सरकार खुद ही रिकमेंड करे राज्यपाल का नाम तो ठीक है। अगला है अवकाश प्राप्त राज्यपालों को लाभ का पद ग्रहण करने से वर्जित किया जाए। अवकाश प्राप्त, अब जो आदमी अवकाश प्राप्त हो चुका है राज्यपाल, उसको उसके ऊपर अब लाभ का पद ग्रहण करने से उसको वर्जित किया जाएगा, ये कुछ सेंस बनता नहीं। अगला है केंद्र में सत्तारूढ़ दल से संबंध रखने वाले को विपक्षी दल द्वारा शासित राज्यों का राज्यपाल ना नियुक्त किया जाए, ये बात सत्य है। अगर ऐसा होगा तो हम लोग कॉन्फ्लिक्ट से फिर से बच जाएंगे। क्यों? अगर मान के चलिए केंद्र में बीजेपी की सरकार है, बीजेपी की सरकार है और राज्य में कांग्रेस की सरकार है, ठीक है, राज्य में कांग्रेस की सरकार है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, केंद्र में सत्तारूढ़ दल से संबंध रखने वाले को विपक्षी दल द्वारा शासित राज्य का राज्यपाल ना नियुक्त किया जाए। यानी कि यहाँ सत्ता केंद्र में जो बीजेपी का कोई भी व्यक्ति किसी भी राज्य का राज्यपाल ना बनाया जाए, ठीक है, इस तरह से आप समझ सकते हैं, ठीक है। अगला आपको इसको और भी पढ़ना है, क्या क्या बताया गया है वो सारा आपको पढ़ना है, इसे इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं से आपसे हो सकता है आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछ लिया जाए या डायरेक्ट वन लाइनर में पूछ दिया जाए, तो आप याद रखेंगे। उन्नीस सौ तिरासी में सरकारिया आयोग क्या जो निम्न सिफारिश है वो क्या क्या है वो देखिए। निम्न में से कौन सी शक्तियां लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अनन्य रूप से प्राप्त है? लोकसभा को ज्यादा इंपॉर्टेंट है राज्यसभा के तुलना में। धन या वित्त विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, ये तो सही है। धन विधेयक के निरस्तीकरण यानी कि कैंसिलेशन अथवा संशोधन अमेंडमेंट के संबंध में ये भी सही है, लोकसभा से ही स्टार्ट होगा। मंत्री परिषद के उत्तरदायित्व के संबंध में मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व होता है, सही है, तीनों सत्य है। लेकिन अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में राज्यसभा को अनन्य अधिकार प्राप्त, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे, एक दो तीन।
अगला है सामान्य वित्तीय विधायन में चरण सम्मिलित है। अब मान के लिए सामान्य वित्तीय कानून है, उसमें क्या क्या होगा? पहले बजट का प्रस्तुति, पहले बजट को प्रस्तुत करेंगे, बात सही है, फिर उस पर चर्चा करेंगे सदन में, सही है। विनियोग विधेयक को पास करेंगे, ये भी सही है। लेखानुदान नहीं, वित्त विधेयक को पारित करेंगे, ये सही है। लेखानुदान एक अलग चीज है, ये चार नंबर वाला नहीं है, ठीक है, बाकी सारा सही है, ठीक है। लेखानुदान यानी वोट्स ऑफ अकाउंट क्या है, वोट्स ऑन अकाउंट, ठीक है। विनियोग विधेयक क्या है, ये दो चीज कौन कौन से अनुच्छेद हैं इसमें इंपॉर्टेंट, वो सारी चीज आपको पॉज करके अभी जस्ट पढ़ने हैं, ठीक है। सारा एक दो बार पढ़ेंगे, आपका कंसेप्ट ऐसे भी क्लियर हो जाएगा। भारत में एक लोकतांत्रिक गणराज्य है, गण लोकतांत्रिक गणतंत्र है, एक प्रतिनिधिक लोकतंत्र है, एक लोकतांत्रिक समाज है, समाजवाद से बंधा हुआ। तो भारत में क्या क्या है, एक एक दो तीन चार में से आप बताएंगे। तो आप ध्यान से देखेंगे, भारत का जब आप प्रस्तावना पढ़ते हैं, हम भारत के लोग, भारत को एक लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक गणतंत्र, ये तो सही है। प्रतिनिधिक लोकतंत्र, अभी भी हम लोग अपना प्रतिनिधि भेजते हैं सदन में। लोकतांत्रिक समाज है, ये भी सही है। समाजवाद से बंधा हुआ है, ये भी सही है। तो क्या हो जाएगा, सभी चारों, ठीक है। अगला है, भारतीय संविधान के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, doctor Rajendra Prasad, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor B R Ambedkar, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा, प्रथम दिन का अधिवेशन कौन किए थे, तो इसमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। राजेंद्र प्रसाद पे मत मारिएगा, क्यों? क्योंकि ये अस्थाई बने थे और ये बाद में बने थे, ग्यारह तारीख को बने थे। नौ तारीख को कौन बने थे, सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। तो प्रथम दिन का सच्चिदानंद सिन्हा। भारतीय संविधान का छुआछूत उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। आंसर हो जाएगा सत्रह, ठीक है। ये याद रखेंगे, चौदह से लेकर के चौदह से लेकर के अठारह तक, उनमें से सत्रह कौन सा है, छुआछूत से संबंधित। इसी पर 1955 में कानून बना है, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955। अगला है, कंपनी के बैलेंस शीट से, तुलन पत्र से कंपनी की लाभप्रदता की स्थिति को अंकन संभव है। कंपनी की लाभप्रदता और आकार का निर्धारण करना संभव है। कंपनी का बैलेंस शीट देख करके आप क्या क्या बता सकते हैं कंपनी के बारे में? कंपनी की परिसंपत्ति और देयताओं के आकार और संगठन को बताना संभव है। परिसंपत्ति मतलब एसेट, एसेट को, लायबिलिटी को और उसका आकार और संगठन कंपोनेंट को ये बताना संभव है। कंपनी की परिसंपत्ति और ऋणों और मार्केट शेयर को बताना संभव है। इसका क्या हो जाएगा, कंपनी की परिसंपत्ति को बताना, देयता लायबिलिटी को पता कर सकते हैं उसका बैलेंस शीट देख करके कि किस कितना इसके पास एसेट है, कितना ये कर्ज ले चुका है, लायबिलिटी कितना है इसका, इसमें कौन कौन सा पार्टी इसको इस कंपनी को चला रहा है, इसमें कितना शेयर किसका है, संगठन क्या है, ठीक है। ये सारा चीज हम लोग बता सकते हैं, ठीक है। चलिए निम्न वस्तु समूहों में से कौन सा F M C G fast moving consumed goods में शामिल नहीं किया जाता है? तो फास्ट मूविंग कंज्यूम्ड गुड्स में कौन सा शामिल नहीं होगा? कार वो मोटरसाइकिल, शैम्पू, साबुन, दूध, पनीर, बिस्किट, ब्रेड, क्या होगा? कार और मोटरसाइकिल। ठीक है, ये फास्ट मूविंग नहीं है। क्यों? फास्ट मूविंग मतलब क्या है? जिसका जल्दी एक्सपायरी डेट खत्म हो जाए। ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। गैर टिकाऊ जो हो, ठीक है, सौंदर्य प्रसाधन वाला हो जाता है, डेयरी वाला, बेकरी वाला, लेकिन ये स्वचालित वाहन ये नहीं आता है। ठीक है, ये टिकाऊ है, ये ड्यूरेबल है। अगला है, निजीकरण की निम्नलिखित में से कौन सी रीति सर्वाधिक सर्वांगीण और परिपूर्ण? निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन, लोक क्षेत्रक में निजी पूंजी का प्रयोग, लोक उद्यमों के प्रबंधन को संविदा पर यानी कि कॉन्ट्रैक्ट पर निजी क्षेत्र को सौंपा जाना, मजदूरों को स्वामित्व और प्रबंध का हस्तांतरण, निजी क्षेत्र को स्वामित्व और प्रबंध का हस्तांतरण, निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन। आप देखे होंगे अमेरिका कैपिटलिस्ट देश है, वहां पे क्या होता है, वहां पे आपको याद रखेंगे कि निजी क्षेत्र को स्वामित्व और प्रबंधन का हस्तांतरण कर दिया गया है। पब्लिक सेक्टर का जितना भी चीज है वो सारा चीज निजी सेक्टर को दे दिया गया है कि आप ही अब काम करिए। ठीक है, तो यही क्या है निजीकरण का सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा निजीकरण की निम्नलिखित में से कौन सी रीति सर्वाधिक सर्वांगीण और परिपूर्ण है? तो आप सारा चीज उन्हें दे दीजिए, निजी क्षेत्र को दे दीजिए सारा चीज, तब जा करके स्वामित्व भी दे दीजिए। क्यों? क्योंकि पब्लिक सेक्टर का भी जो भी चीज होता है उस पर किसका होता है? सरकार का, गवर्नमेंट का होता है, लेकिन निजी क्षेत्र में स्वामित्व किसका होगा? प्राइवेट प्लेयर का। ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में औद्योगिक विकास एक सीमा तक निरुद्ध रहा। औद्योगिक विकास इंडस्ट्रियल क्यों नहीं हो पाया, इंडस्ट्रियलाइजेशन भारत में? व्यापार में पर्याप्त उद्यम वृत्ति और नेतृत्व के अभाव में, ये बात गलत है। व्यापार में पर्याप्त उद्यम वृत्ति और नेतृत्व का अभाव था, ऐसा नहीं था। महान जो भी हमारे बिजनेसमैन थे, जैसे आप रतन टाटा का नाम सुनते हैं, अंबानी साहब का नाम सुनते हैं, तो बहुत सारे आप देखते होंगे कि पहले भी ऐसा नहीं है कि औद्योगिक विकास जो भारत में नहीं हो पाया उतने अच्छे से, उसमें ऐसा नहीं है कि हमारे पास नेतृत्व का अभाव था, ऐसा नहीं था। नेतृत्व तो था हमारे पास, लेकिन निवेश हेतु बचत का अभाव था। निवेश तभी करेंगे, इन्वेस्टमेंट तभी होगा जब हम सेविंग कर पाएंगे, और सेविंग हो ही नहीं पा रहा था। प्रौद्योगिकी, कौशल और आधारिक संरचना के अभाव में, ठीक है, ये भी बात सत्य है। हमारे पास टेक्नोलॉजी उतना स्किल नहीं था, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, अपेक्षाकृत विशाल जनसामान्य के बीच सीमित क्रय शक्ति होने के कारण पीपीपी आप लोग पढ़ते होंगे, पीपीपी के आधार पर परचेजिंग पावर प्रायोरिटी। तो ये जो हमारा, जो हमारे पास हमारा जो क्रय शक्ति है वो भी कम था, इसीलिए क्या हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन उतना सक्सेसफुल नहीं रहा। तो क्या हो जाएगा, एक, क्या होगा, एक इसमें गलत होगा, बाकी तीनों सही होगा। एक तो था, बाकी दो तीन चार सही है। क्या है, दो तीन चार, ठीक है। अगला है क्रिसिल क्या है, निर्यात संवर्धन करता है, ग्रामीण क्षेत्र को वित्त प्रदान करता है, उद्योगों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है, कंपनी की साख की स्थिति का मूल्यांकन करता है। अब आपने सुना होगा बहुत सारे ऐसे कंपनियां होती है जो क्या करती है, दूसरी कंपनियों का वो डेटाबेस तैयार करती है कि वो कंपनी ग्रो करेगी या फिर वो डाउन जाएगी, क्या जाएगी नहीं जाएगी, तो रेटिंग प्रदान करने वाली ये क्रिसिल क्या है, रेटिंग एजेंसी है, ठीक है। कंपनी की साख की स्थिति का मूल्यांकन करता है, ठीक है। और ये एस एन पी ग्लोबल जो कि अमेरिका की सबसे बड़ी जो रेटिंग कंपनी है उसकी सहायक कंपनी है भारत में। कौन, क्रिसिल। ये पूछा हुआ प्रश्न है, ये याद रखेंगे। कंपनी की साख की स्थिति का मूल्यांकन करता है, यानी क्रेडिट करता है, ठीक है, क्रेडिट जो है वो मूल्यांकन करता है, ठीक है। इनमें से किस स्थान की स्थापना 1577 में गुरु रामदास द्वारा की गई थी? अमृतसर, चंडीगढ़, लुधियाना, जालंधर। आंसर क्या हो जाएगा? 1577 अमृतसर, 1577 अमृतसर, ठीक है, 1577 अमृतसर। किसके द्वारा? रामदास द्वारा। पांचवें गुरु, पहले गुरु कौन थे? गुरु गुरु अर्जुन देव और चौथे गुरु रामदास। पहले गुरु गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु गुरु नानक, गुरु राम, गुरु नानक, अंगद, अमरदास, रामदास, अर्जुन देव, ठीक है। उसके बाद गुरु अर्जुन देव के बाद दस नाम है, आपको सारे दसों नाम को याद रखने हैं। गुरु हर हर गोविंद, हर राय, हर किशन, गुरु गोविंद, हर गोविंद, हर राय, हर किशन, तेग बहादुर और नानक जी। ये दसों नाम आपको याद रखने हैं। इनमें से चौथे गुरु कौन थे? चौथे गुरु रामदास थे, ठीक है, ये ध्यान में देंगे। तो गुरु नानक, अंगद, अमरदास, अमर अमरदा अमरदास, रामदास, अर्जुन देव, गुरु हरगोविंद, हर राय, हर किशन, ये तीनों याद रखेंगे। गुरु हरगोविंद, हरगोविंद, हर राय, हर किशन, ठीक है, और तेग बहादुर और गुरु गोविंद सिंह, ये दसों नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए अगला है, नोबेल म्यूजियम विश्व में कहां पर स्थित है? Nobel museum Paris, Copenhagen, Stockholm, London. Nobel museum क्या होगा आंसर? स्टॉकहोम। किसकी राजधानी है? स्टॉकहोम। स्टॉकहोम याद रखेंगे, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में है नोबेल म्यूजियम, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, ठीक है।
अगला फाउंटेन ऑफ वेल्थ यहाँ पर स्थित है। फाउंटेन ऑफ वेल्थ कहाँ स्थित है? Singapore, Saudi Arab, Thailand, London. एक मॉल के आगे में बहुत बड़ा जो है वो फाउंटेन ऑफ वेल्थ नाम का झरना जैसा बनाया गया है, ये सिंगापुर में। कौन सा है? सिंगापुर में। याद रखेंगे दुनिया का सबसे बड़ा फव्वारा है। किस देश के प्रधानमंत्री के निवास स्थान को टेम्पल ट्री कहा जाता है? नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश। आंसर हो जाएगा श्रीलंका। याद रखेंगे कौन? श्रीलंका। चार स्मारक सूचीबद्ध किए गए, इनमें से तीन किसी तरह से संगत है और एक असंगत है। असंगत का चयन करें। राजघाट, किसान घाट, शांतिवन, स्मृति स्थल। अब देखिए राजघाट, किसान घाट, शांति स्थल, ये सारे स्पेशल स्पेशल अलग अलग प्रधानमंत्रियों के स्थान है, लेकिन स्मृति स्थल जो है ये ओवरऑल सभी प्रधानमंत्रियों के, याद रखेंगे, राष्ट्रपतियों के, उपराष्ट्रपतियों के, सभी का संयुक्त रूप से समाधि स्थल तैयार किया गया था 2013 में। यमुना नदी के किनारे स्थित है ये स्मृति स्थल। ये थोड़ा अलग है, असंगत है। अब आ जाता है मैथ का क्वेश्चन, आपको स्वयं सोल्व करने हैं, मैं आंसर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए पहला का क्या हो जाएगा 2016, ठीक है। कैसे बनाया गया है यहाँ पे मैं हालांकि दे चुका हूँ, लेकिन मैं ये नहीं दूंगा, आपको स्वयं सॉल्व करने हैं। 142 का आंसर क्या हो जाएगा? एक्स का लाभ 3150। इसी प्रकार 143 का क्या आंसर होगा? एक सौ सैंतीस दशमलव पचास रुपये। अगला है 144 का उनचास दशमलव छः परसेंट। एक सौ पैंतालीस का दो मिनट। एक सौ छियालीस का सत्ताईस सेकेंड। एक सौ सैंतालीस का बयालीस। एक सौ अड़तालीस का चौबीस हजार एक सौ तिरपन। एक सौ उनचास का तेईस। एक सौ पचास का उनतीस। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।